Hey everyone, welcome back to another video of life science zoology. इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं बीएससी फाइनल ईयर का थर्ड पेपर यूनिट फोर्थ आज हम स्टार्ट करने वाले हैं, जो कि है terrestrial ecosystem. इससे पिछले वाले वीडियो में हमने डिस्कस किया था एक्वेटिक ecosystem के बारे में, जिसमें हमने फ्रेश वाटर ecosystem और मराइन ecosystem के बारे में पढ़ा था। अब हम स्टार्ट करने वाले हैं terrestrial ecosystem, जिसको हिंदी में स्थलीय पारिस्थितिकी बोला जाता है। तो एक्चुअली में terrestrial ecosystem क्या है? The interaction between organism and environment on the land. अगर हम terrestrial ecosystem की बात करते हैं तो हम डिस्कस करेंगे कि ऑर्गेनिज्म और इन्वायरमेंट के बीच में किस तरीके का इंटरेक्शन है, ठीक है। The interaction of physical climate and biotic factor, ठीक है। फिजिकल क्लाइमेट फैक्टर मतलब यानी कि एबायोटिक फैक्टर, यानी कि लिविंग नॉन लिविंग फैक्टर्स की हम बात कर रहे हैं। बायोटिक फैक्टर यानी कि लिविंग फैक्टर्स के बारे में हम बात कर रहे हैं। Produces a wide variety of ecological condition on the continent and island. Next है कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ terrestrial हैबिटेट, यानी कि स्थलीय आवास की विशेषताएं जो है हम डिस्कस करने वाले हैं, जिसको हमने फर्दर दो कैटेगरी में डिवाइड कर रखा है। पहला आता है एबायोटिक फैक्टर यानी कि अजैविक कारक, दूसरा है बायोटिक फैक्टर यानी कि जैविक कारक। एबायोटिक फैक्टर यानी कि जितने भी नॉन लिविंग फैक्टर हैं, फिजिकल फैक्टर हैं, वो हम डिस्कस करेंगे। बायोटिक फैक्टर जिसको हम बाद में डिस्कस करेंगे, बायोटिक फैक्टर यानी कि लिविंग फैक्टर की हम बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम डिस्कस करने वाले हैं एबायोटिक फैक्टर यानी कि अजैविक कारक, नॉन लिविंग फैक्टर के बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं। तो जितने भी फिजिकल फैक्टर हैं वो हम पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हम डिस्कस करने वाले हैं टेम्परेचर के बारे में, यानी कि तापक्रम किस तरीके से terrestrial हैबिटेट को इफेक्ट करता है। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि अगर हम terrestrial हैबिटेट की बात करें तो जो लैंड होती है वो बहुत ज़्यादा इफेक्ट होती है टेम्परेचर से as compare to aquatic habitat, ठीक है। तो एक्वेटिक हैबिटेट में क्या होता है, पानी प्रेजेंट होने की वजह से वहाँ का टेम्परेचर में चेंज बहुत कम होता है या बहुत स्लो होता है as compare to terrestrial habitat. तो जो terrestrial हैबिटेट में क्या होता है, लैंड जो होती है इन्वायरमेंट में अगर हीट ज़्यादा है, टेम्परेचर ज़्यादा है, तो वो बहुत जल्दी एब्जॉर्ब कर लेगी और उसका टेम्परेचर जो है इंक्रीज हो जाएगा। तो इसी वजह से जो है वेरिएशन बहुत जल्दी आता है टेम्परेचर में, ठीक है। terrestrial हैबिटेट की अगर हम बात करें तो कुछ कुछ एरियाज में टेम्परेचर जो होता है मैक्सिमम 60 डिग्री तक चला जाता है और कुछ कुछ एरियाज में मिनिमम होता है माइनस सिक्सटी एट डिग्री सेल्सियस। तो आप देखिए कितना ज़्यादा वेरिएशन है टेम्परेचर के अंदर, ठीक है। तो टेम्परेचर बहुत ज़्यादा चेंज होता है terrestrial हैबिटेट में, तो ऑफकोर्स ये टेम्परेचर की वजह से जो है ऑर्गेनिज्म भी इफेक्ट होंगे, ठीक है।
तो दो तरीके की चीज़ें हमें यहाँ पे डिस्कस करनी है, होम्योथर्मल एंड पोइकिलोथर्मल। होम्योथर्मल क्या होते हैं? वो ऑर्गेनिज्म जो कि अपना इंटरनल टेम्परेचर मेंटेन करके रखते हैं, उन ऑर्गेनिज्म को हम बोलते हैं होम्योथर्मल, ठीक है। नेक्स्ट आता है पोइकिलोथर्मल, ठीक है। पोइकिलोथर्मल क्या होता है? वो ऑर्गेनिज्म जो कि अपना इंटरनल टेम्परेचर मेंटेन करके नहीं रख पाते, उनको हम बोलते हैं पोइकिलोथर्मल। अगर बाहर टेम्परेचर कम है, ठीक है, तो वो हाइबरनेशन में चले जाते हैं, क्योंकि उनमें ये कैपेबिलिटी नहीं होती है कि वो अपना इंटरनल टेम्परेचर मेंटेन कर पाए। ऐसे ऑर्गेनिज्म को हम बोलते हैं पोइकिलोथर्मल, ठीक है। होम्योथर्मल यानी कि समतापी, पोइकिलोथर्मल यानी कि असमतापी। पोइकिलोथर्मल जो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो बाहर अगर टेम्परेचर कम है तो हाइबरनेशन में चले जाते हैं। जैसे आपने देखा होगा सर्दियों के अंदर आपको लिजार्ड बहुत कम देखने को मिलती है आपके घरों में, क्योंकि वो क्या होते हैं, पोइकिलोथर्मल ऑर्गेनिज्म है और हाइबरनेशन में चले जाते हैं विंटर में, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं लाइट। तो लाइट भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एबायोटिक फैक्टर होता है, क्योंकि लाइट जो होती है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है किसके लिए? प्लांट्स के लिए। विदाउट लाइट प्लांट जो है फोटोसिंथेसिस नहीं करेंगे। फोटोसिंथेसिस नहीं होगा मतलब ऑक्सीजन नहीं होगा, ऑक्सीजन नहीं होगा तो बाकी सारे ऑर्गेनिज्म जो कि ऑक्सीजन लेते हैं वो सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। तो इसीलिए जो लाइट है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट एबायोटिक फैक्टर होता है। तो बहुत सारी सोलर रेडिएशन जो होती हैं जैसे कि यूवी रेज, इंफ्रारेड, ठीक है, तो ये आ, कुछ जो रेज होती हैं हमारे लिए हार्मफुल भी होती हैं, और कुछ जैसे लाइट की अगर रेड लाइट की बात करें तो रेड लाइट में जो होते हैं प्लांट सबसे ज़्यादा फोटोसिंथेसिस कर पाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है सॉइल। तो जो प्लांट होते हैं अपना न्यूट्रिशन कहाँ से लेते हैं? सॉइल से, ठीक है। हमने नाइट्रोजन साइकिल में देखा था, नाइट्रोजन साइकिल जब हमने पढ़ा था कि किस तरीके से नाइट्रोजन फिक्सेशन होता है और किस तरीके से जो एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन प्रेजेंट है वो प्लांट लेते हैं नाइट्रेट की फॉर्म में। फॉस्फोरस साइकिल भी हमने पढ़ा था, फॉस्फेट और जो नाइट्रेट है वो सॉइल से ही लेते हैं प्लांट, ठीक है। तो सॉइल जो है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट एबायोटिक फैक्टर है। नेक्स्ट हम देखते हैं ऑक्सीजन। तो जो टेरेस्ट्रियल ऑर्गेनिज्म होते हैं वो क्या करते हैं? ऑक्सीजन लेते हैं। जो फूड हम खाते हैं उसका ऑक्सीडेशन होना ज़रूरी होता है ताकि एनर्जी प्रोड्यूस हो, ठीक है। तो ऑक्सीडेशन के लिए हमें ऑक्सीजन चाहिए, ठीक है। तो जब तक ऑक्सीडेशन नहीं हो फूड का वो हमें एनर्जी नहीं मिलेगी, ठीक है। और ऑक्सीडेशन कब होगा? जब हम ऑक्सीजन हमारी बॉडी को मिलेगा। तो ऑक्सीजन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है, एबायोटिक फैक्टर होता है। नेक्स्ट आता है वाटर। तो वाटर भी जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। ऑक्सीजन और वाटर, इन दोनों के बिना तो लाइट जो लाइफ होती है वो हम इमेजिन ही नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये कुछ फैक्टर होते हैं एबायोटिक फैक्टर जो हमने पढ़ा जो कि टेरेस्ट्रियल हैबिटेट में हैबिटेट को इफेक्ट करते हैं, ठीक है। तो आप इसको नोट कर सकते हो।
नेक्स्ट हम डिस्कस करने वाले हैं बायोटिक फैक्टर यानी कि लिविंग फैक्टर के बारे में, ठीक है। तो इसमें बेसिकली हमें हमें पढ़ना है ऑटोट्रॉप्स के बारे में, यानी कि स्वयंपोषी, हेटेरोट्रॉप्स यानी कि विषमपोषी के बारे में, ठीक है। तो कुछ ऑर्गेनिज्म होते हैं ऑटोट्रॉप्स, यानी कि अगर हम प्लांट की बात करें तो वो होते हैं ऑटोट्रॉप्स। ऑटोट्रॉप्स यानी कि जो अपना फूड खुद सिंथेसाइज करते हैं। तो हमें पता है प्लांट क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस, और फोटोसिंथेसिस से अपना फूड सिंथेसाइज करते हैं, ठीक है। तो प्लांट्स क्या है, ऑटोट्रॉप्स, यानी कि वो प्रोड्यूसर्स भी होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है हेटेरोट्रॉप्स। वो ऑर्गेनिज्म जो अपने फूड यानी कि न्यूट्रिशन के लिए दूसरों पर डिपेंड करते हैं उन्हें बोलते हैं हेटेरोट्रॉप्स। तो उसमें फर्दर डिवीजन हुआ है हर्बीवोरस, कार्निवोरस, स्कैवेंजर्स। हर्बीवोरस यानी कि शाकाहारी, कार्निवोरस यानी मांसाहारी, स्कैवेंजर यानी अपमार्जक, ठीक है। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं हर्बीवोरस ऑर्गेनिज्म। वो ऑर्गेनिज्म जो अपना न्यूट्रिशन यानी कि फूड जो है वो किससे लेते हैं, प्लांट्स, प्लांट से, प्लांट्स पे और वेजिटेशन पे डिपेंड करते हैं हर्बीवोरस, ठीक है। तो डियर की अगर हम बात करें, हम बात करते हैं रैबिट की, तो ये ऑर्गेनिज्म जिनका साइज काफ़ी बड़ा होता है और कुछ लार्वा भी होते हैं जो कि क्या है, हर्बीवोरस होते हैं, ठीक है। और अगर हम बात करते हैं हर्बीवोरस ऑर्गेनिज्म की, तो इनका जो इंटेस्टाइन होता है वो काफ़ी लंबा होता है, ठीक है। तो ये हो गया हर्बीवोरस के बारे में। नेक्स्ट आता है कार्निवोरस। कार्निवोरस यानी कि मांसाहारी। ये ऑर्गेनिज्म जो होते हैं दूसरे एनिमल्स पे डिपेंड करते हैं। कार्निवोरस जो होते हैं वो हर्बीवोरस पे ज़्यादातर डिपेंड करेंगे, ठीक है। तो कार्निवोरस क्या होते हैं, दूसरे एनिमल्स पे डिपेंड करते हैं। नेक्स्ट आता है स्कैवेंजर। स्कैवेंजर वो ऑर्गेनिज्म होते हैं जो डेड डिकेन पे डिपेंड करते हैं अपने न्यूट्रिशन के लिए, ठीक है। तो इसमें हम आ, बोल सकते हैं बैक्टीरियाज वगैरह जो कि डेड डिकेन बॉडी को क्या करते हैं, डिकम्पोज करते हैं, ठीक है। तो हम डिकम्पोजर्स भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो बायोटिक फैक्टर कौन कौन से हो गए, ऑटोट्रॉप्स एंड हेटेरोट्रॉप्स। एटोट्रॉप्स, ऑटोट्रॉप्स यानी कि जो स्वयंपोषी होते हैं, अपना खाना खुद सिंथेसाइज करते हैं जैसे कि प्लांट। हेटेरोट्रॉप्स यानी कि विषमपोषी जो दूसरों पे डिपेंड करते हैं अपने फूड के लिए। हेटेरोट्रॉप्स में फर्दर डिवीजन हो गया है हर्बीवोरस, कार्निवोरस एंड स्कैवेंजर्स, ठीक है। हर्बीवोरस जो शाकाहारी होते हैं, कार्निवोरस जो मांसाहारी होते हैं, स्कैवेंजर यानी कि अपमार्जक जो डेड ऑन डिकेन पे डिपेंड करते हैं। तो ये कुछ फैक्टर हैं abiotic factor and biotic factor जो हमने डिस्कस किए जो कि terrestrial ecosystem के अंदर आते हैं, ठीक है। तो life science zoology इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं forest ecosystem के बारे में। लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था terrestrial ecosystem के बारे में। तो terrestrial ecosystem में बेसिकली हमें दो टाइप की इकोसिस्टम को डिस्कस करना है, forest ecosystem and desert ecosystem. तो सबसे पहले हम forest ecosystem को डिस्कस करने वाले हैं कि forest ecosystem क्या होता है और क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं forest ecosystem के और कितने टाइप के फॉरेस्ट जो है प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले forest ecosystem. Forest is a large uncultivated and uninhabited tract of the land.
Covered with trees of different height, shrubs and herbs. अगर हम बात करते हैं forest ecosystem यानी कि वन पारितंत्र की, तो क्या होता है, एक तरीके से बहुत ही लार्ज एरिया, बहुत ही बड़ा एरिया जो कि कवर्ड रहता है, अनकल्टिवेटेड होता है और कवर्ड रहता है किससे, ट्रीज से, ऑफ डिफरेंट हाइट। तो ट्रीज की हाइट जो होती है वो डिफरेंट होती है, इनकी हाइट थ्री मीटर से थर्टी मीटर तक जाती है। दूसरा, इसमें श्रब्स भी प्रेजेंट रहते हैं, यानी कि छूप इसमें प्रेजेंट रहते हैं जिनकी हाइट बिलो थ्री मीटर्स होती है। एंड हर्ब्स यानी कि हर्ब जो सबसे छोटे होते हैं, जो जिन्हें हिंदी में शाक बोला जाता है। तो ट्रीज, श्रब्स और हर्ब्स तीनों ही फॉरेस्ट के अंदर प्रेजेंट रहते हैं। अगर हम बात करें रेनफॉल की, तो फॉरेस्ट के अंदर बहुत ही ज़्यादा हैवी रेनफॉल होती है, ऑप्टिमम टेम्परेचर यहाँ पे प्रेजेंट रहता है और हाई ह्यूमिडिटी यहाँ पे होती है और प्रॉपर स्पेस यहाँ पे अवेलेबल रहता है for the development of forest. ठीक है, तो हैवी रेनफॉल यानी कि बहुत ज़्यादा रेनफॉल यहाँ पे होती है, ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा हाई होती है और ऑप्टिमम टेम्परेचर यहाँ पे प्रेजेंट रहता है फॉरेस्ट के अंदर। नेक्स्ट हम पढ़ने वाले हैं only diffuse light reaches the ground. जो लाइट होती है, सनलाइट की अगर हम बात करें तो डायरेक्ट सनलाइट ग्राउंड तक नहीं पहुंचती है, क्योंकि अभी हमने पढ़ा जो वहाँ पे ट्रीज प्रेजेंट रहते हैं जिनकी हाइट थ्री मीटर से थर्टी मीटर तक जाती है, तो मतलब बहुत ही हाइट तक जो है ट्रीज वहाँ पे प्रेजेंट रहते हैं और डिफरेंट डिफरेंट हाइट से, तो डायरेक्ट सनलाइट जो है ग्राउंड तक नहीं पहुँच पाती क्योंकि जो एरिया है वो कवर्ड रहता है ट्रीज से, तो डायरेक्ट सनलाइट ग्राउंड तक नहीं पहुँच पाती है, डिफ्यूज लाइट जो है वो ग्राउंड तक पहुँच पाती है। ठीक है, नेक्स्ट है temperature is lower in summer and higher in winter. अगर हम बात करें टेम्परेचर की तो टेम्परेचर जो होता है वो कम रहता है समर्स के अंदर और ज़्यादा होता है विंटर में। अगर हम डेज और नाइट की हम बात करें तो जो डेज होते हैं वो कोल्डर होते हैं और जो नाइट होती है वो वार्मर होती है फॉरेस्ट के अंदर। ठीक है, तो temperature is lower in summer and higher in winter. Next है the floor of the forest is carpeted by thalloid plant like lichen and moss. अगर हम बात करें फ्लोर की, जो फॉरेस्ट का फ्लोर होता है वो किससे कवर्ड रहता है, कारपेटेड यानी कि कवर्ड रहता है किससे, थैलोइड प्लांट जैसे कि लाइकेन और मोस, सेवॉल और मोस से जो है वो जो फ्लोर होता है फॉरेस्ट का वो कवर्ड रहता है। ठीक है, अब हम पढ़ने वाले हैं टाइप ऑफ फॉरेस्ट, कितने टाइप के फॉरेस्ट प्रेजेंट रहते हैं, कितने प्रकार के वन होते हैं। पहला आता है northern coniferous forest, second one is temperate forest, third is tropical forest and fourth is sub tropical forest, यानी कि शंकुधारी वन, शीतोष्ण वन, उष्ण कटिबंधीय वन और उप उष्ण कटिबंधीय वन। ठीक है, अब चारों को ही वन बाय वन हम डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो ये चार तरीके के फॉरेस्ट जो है वो प्रेजेंट रहते हैं और इनको हम डिस्कस करने वाले हैं, ये आप नोट कर सकते हो।
नेक्स्ट हम बात करते हैं नॉर्दर्न कॉर्निफर फॉरेस्ट की, यानी कि शंकुधारी वन की। तो क्लाइमेट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे टेम्परेचर जो है वो वेरी करता है, माइनस थर्टी डिग्री सेल्सियस रहता है विंटर के अंदर और समर्स में रहता है ट्वेंटी थ्री डिग्री सेल्सियस, ठीक है। वेजिटेशन यानी कि कौन कौन से फ्लोरा यहाँ पे प्रेजेंट रहते हैं, तो यहाँ पे प्रेजेंट है पाइन, बॉल्सम, लार्क, फिर तो और ये सब चीफ सोर्स होते हैं टिम्बर के, ठीक है। नेक्स्ट है फोना। फोना की अगर हम बात करें कि कौन कौन से एनिमल स्पीसीज यहाँ पे प्रेजेंट है, तो यहाँ पे हाइला, स्क्वायरल, डियर, रेट और फॉक्सेस ये सब प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं टेम्परेट फॉरेस्ट यानी कि शीतोष्ण वन की। तो ये फर्दर तीन टाइप्स के होते हैं, temperate deciduous forest, temperate evergreen forest, temperate rain forest, ठीक है। तीन टाइप्स के होते हैं टेम्परेट फॉरेस्ट। कौन कौन से? Temperate deciduous forest, temperate evergreen forest, temperate rain forest, ठीक है। तीन टाइप्स के होते हैं। अब हम देखते हैं कि टेम्परेट जो डेसिडियस फॉरेस्ट है इसमें क्या होता है, ये प्रेजेंट कहाँ है? ये प्रेजेंट है नॉर्थ अमेरिका, वेस्टर्न यूरोप और ईस्ट एशिया में, ठीक है। टेम्परेचर की अगर हम बात करें तो समर्स में टेम्परेचर रहता है 20 डिग्री से लेकर के 27 डिग्री सेल्सियस तक, ठीक है, और विंटर्स में रहता है माइनस ट्वेल्व डिग्री सेल्सियस, ठीक है। तो टेम्परेचर कम है, इसकी वजह से यहाँ पे स्नोफॉल भी होता है। इसका करेक्टर फीचर क्या होता है टेम्परेट डेसिडियस का, टेम्परेट डेसिडियस फॉरेस्ट का, कि यहाँ पे जो होते हैं ब्रॉड लीव्स के प्लांट्स प्रेजेंट रहते हैं, ब्रॉड लीव्स यहाँ पे प्रेजेंट रहती है। और विंटर्स के अंदर क्या होता है, ये जो लीव्स होती हैं ये फॉल डाउन हो जाती है, झड़ जाती हैं, ठीक है। नेक्स्ट है फ्लोरा की अगर हम बात करें तो कौन कौन से फ्लोरा यहाँ पे प्रेजेंट है, तो यहाँ पे pine, oak, hickory, maple, cottonwood etcetera ये सब प्रेजेंट रहता है। फोना यानी कि एनिमल स्पीसीज की अगर हम बात करें तो यहाँ पे woodpecker, owl, hawk, goat, bear, deer etcetera ये सब प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है। टेम्परेट एवरग्रीन फॉरेस्ट की अगर हम बात करें तो ये जो होता है वार्म ड्राई होता है समर्स के अंदर एंड कूल होता है विंटर्स के अंदर, ठीक है। Warm dry in summers and cool in winters, और मॉइस्ट, कूल एंड मॉइस्ट रहता है विंटर्स के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे जो होते हैं वो ट्रीज एब्सेंट होते हैं, ट्रीज जिनकी हाइट बहुत ज़्यादा होती है वो एब्सेंट रहते हैं, लेकिन सबसे यहाँ पे प्रेजेंट रहते हैं जिनकी हाइट थ्री मीटर तक होती है, ठीक है। तो ट्रीज एब्सेंट और श्रब्स यहाँ पे प्रेजेंट रहते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं टेम्परेट रेन फॉरेस्ट की। तो नाम से आपको पता चल रहा है कि यहाँ पे हैवी रेनफॉल होता है। रेनफॉल होने की वजह से ये जो आ, होता है कोल्ड कोल्डेस्ट फॉरेस्ट आप इसको बोल सकते हो। तो कोल्डेस्ट फॉरेस्ट होता है। The temperature and rainfall vary throughout the year, ठीक है। तो जो टेम्परेचर है और जो रेनफॉल है वो पूरे साल जो है होती है वो वेरी करती रहती है, कि फिक्स आप नहीं बता सकते हो कि जो है ये टेम्परेचर है, ये पूरे साल भर क्या है चेंज होता रहता है। टेम्परेट टेम्परेट रेन फॉरेस्ट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे टेम्परेचर और रेनफॉल दोनों ही through out the year change रहता है। तो ये था नॉर्दर्न कॉर्निफेरस फॉरेस्ट और टेम्परेट फॉरेस्ट के बारे में। नेक्स्ट हम रिमेनिंग दो फॉरेस्ट को डिस्कस करने वाले हैं, ये आप नोट कर सकते हो।
नेक्स्ट हम डिस्कस करने वाले हैं ट्रॉपिकल फॉरेस्ट को। अगर हम बात करें ट्रॉपिकल फॉरेस्ट की तो फर्दर इसमें दो फॉरेस्ट इंक्लूड होते हैं, tropical rain forest, tropical deciduous forest, दो टाइप्स के होते हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करने वाले हैं ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट यानी कि उष्ण कटिबंधीय वर्षा वन को, ठीक है। ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट यानी कि उष्ण कटिबंधीय पर्णपाती वन, ठीक है। तो सबसे पहले हम ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट यानी कि उष्ण कटिबंधीय वर्षा वन को डिस्कस करने वाले हैं। अगर हम टेम्परेचर की बात करें तो टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई होता है, सबसे गर्म हम बोल सकते हैं। आ, कौन होता है? ट्रॉपिकल ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट या फिर हम ट्रॉपिकल फॉरेस्ट जो होते हैं इनमें दोनों में हाई टेम्परेचर हमें देखने को मिलता है। टेम्परेचर यहाँ पे होता है 32 degree Celsius, maximum temperature 32 degree Celsius लेके 40 डिग्री सेल्सियस तक यहाँ पे टेम्परेचर रहता है मैक्सिमम। मिनिमम टेम्परेचर 10 डिग्री सेल्सियस से लेकर के 0 डिग्री सेल्सियस होता है। तो बेसिकली यहाँ पे हाई टेम्परेचर प्रेजेंट रहता है और हाई ह्यूमिडिटी भी रहती है, और जिसकी वजह से क्या होता है, हाई टेम्परेचर मतलब इवेपोरेशन जो है वो बहुत ज़्यादा होगा, जिसकी वजह से थंडर्स जो है हमें देखने को मिलते हैं डे टाइम में, ठीक है। नेक्स्ट है trees are very high height जो होती है ट्रीज़ की वो बहुत ज़्यादा होती है, 36 मीटर से लेकर के 56 मीटर तक जो है ट्रीज़ की हाइट प्रेजेंट होती है ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट के अंदर, ठीक है। फौना की अगर हम बात करें तो फौना यहाँ पे प्रेजेंट रहते हैं centipedes, spiders, scorpions, insect, bug, ant, bees, flies etcetera. तो ये सब यहाँ पे फोना प्रेजेंट है। ऑर्थोपोडा सारे के सारे। मैमल्स में यहाँ पे क्या प्रेजेंट है? पैंथर, टाइगर, ब्लैक लंगूर, गोरिल्लाज, मंकी एटसेट्रा, ठीक है। तो ये यहाँ पे मैमल्स प्रेजेंट है, ठीक है। तो इस तरह के एनिमल्स ऑर्गेनिजम्स यहाँ पे प्रेजेंट रहते हैं ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट यानी कि उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन के बारे में। तो ये कहाँ प्रेजेंट है? Found in South East Asia. South East Asia यानी कि ये इंडिया में प्रेजेंट है, ठीक है। और टेम्परेचर एंड रेनफॉल यहाँ पे क्या है, यूनिफॉर्म नहीं होता थ्रू आउट द ईयर, ये वेरी करता रहता है, चेंज होता रहता है, ठीक है। तो यूनिफॉर्म नहीं होता है टेम्परेचर और रेनफॉल, ऑल्दो यहाँ पे हैवी रेनफॉल हमें देखने को मिलती है, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई होता है। इस फॉरेस्ट को मानसून फॉरेस्ट भी कहा जाता है। ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट को हम मानसून फॉरेस्ट भी कहते हैं कॉमनली, ठीक है। तो ये कुछ कैरेक्टर होते हैं ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट के, ठीक है। तो ट्रॉपिकल फॉरेस्ट जो है वो दो टाइप्स के होते हैं, उष्णकटिबंधीय वर्षावन, उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, ठीक है। Tropical rain forest and tropical deciduous forest. अब हम बात करते हैं फोर्थ टाइप के फॉरेस्ट यानी कि सब ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट की, ठीक है। तो वेजिटेशन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे कौन कौन से फौना प्रेजेंट है, ओक, मैंगोलियाज, टेमरिन्स एटसेट्रा, ठीक है। ये कुछ फोना यहाँ पे प्रेजेंट है और also associated with epiphytes, ferns and vines. Animal life is similar to rain forest. Rain forest में जिस तरीके से हमने एनिमल लाइफ देखी थी इसी तरीके ऑर्गेनिज्म फोना जो है प्रेजेंट होते हैं सब ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में भी, ठीक है। तो ये ओवरऑल ऑल था, आ, हमने कुछ बेसिक डिस्कस किया था forest ecosystem के बारे में। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं।
Hey everyone, welcome back to another video of life science zoology. इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं बीएससी फाइनल ईयर का थर्ड पेपर यूनिट फोर्थ हमारी चल रही है जो कि है terrestrial ecosystem. Terrestrial ecosystem में हमें पढ़ना है forest ecosystem के बारे में और desert ecosystem के बारे में। लास्ट वीडियो में हमने forest ecosystem के बारे में डिस्कस किया था, आज हम पढ़ने वाले हैं desert ecosystem के बारे में। इससे पिछली जो यूनिट थी हमारी उसमें हमने एक्वेटिक ecosystem के बारे में डिस्कस किया था, ठीक है। तो आज हम desert ecosystem यानी कि मरुस्थलीय पारितंत्र के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। क्या होता है desert ecosystem, क्या क्या इसके कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं और किस तरीके की एडेप्टेशन यहाँ पे पाई जाती है। Desert is the arid region of the earth surface where rainfall and moisture are insufficient to support normal life. तो डेजर्ट आप किसे बोलोगे कि ऐसा एरिड रीजन अर्थ का, ठीक है, जहाँ पे रेनफॉल बहुत कम है। अगर रेनफॉल कम है तो वहाँ पे मॉइस्चर भी बहुत कम मिलेगा, ठीक है। तो डेजर्ट एरिया में एक तो रेनफॉल बहुत कम होती है, अगर होती भी है तो वो इरेगुलर होती है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है मॉइस्चर बहुत कम होता है, इनसफिशिएंट होता है, तो यहाँ पे नॉर्मल लाइफ सस्टेन करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है ऑर्गेनिजम्स के लिए। Depending upon the rain desert are categorise into, कि वहाँ पे कितनी रेन हो रही है उनके बेसिस पे जो है डेजर्ट का, डेजर्ट को कैटेगराइज किया हुआ है। जैसे कि अगर हम बात करें, पहला आता है लो रेनफॉल डेजर्ट, कम वर्षा वाले मरुस्थल, जहाँ पे रेनफॉल बहुत ही कम होती है। कोल्ड डेजर्ट यानी कि शीत मरुस्थल, हॉट डेजर्ट यहाँ जिसको हिंदी में कहते हैं उष्ण मरुस्थल। फोर्थ आता है लो न्यूट्रिएंट डेजर्ट यानी कि न्यून पोषकीय मरुस्थल। फिफ्थ है टॉक्सिक डेजर्ट यानी कि विषाक्त मरुस्थल। सिक्स्थ है सोल्टी डेजर्ट यानी कि लवणीय मरुस्थल। तो इस, इस तरीके से जो है डेजर्ट का, डेजर्ट को कैटेगराइज किया हुआ है on the basis of rainfall, कि वहाँ पे रेनफॉल कितना हो रहा है। नेक्स्ट हम देखते हैं characteristics of the desert environment, ठीक है। पहला जो कैरेक्टरिस्टिक्स पाया जाता है वो है स्कार, स्कारसिटी ऑफ वाटर, यानी कि जल की न्यूनता, पानी की यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा कमी होती है क्योंकि रेनफॉल यहाँ पे बहुत कम है, अगर होगा भी तो भी जो है इरेगुलर होता है और जो नेचुरल रिसोर्सेज होते हैं पानी के वो यहाँ पे अवेलेबल नहीं होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पानी की बहुत ही कमी रहती है। दूसरा हाई टेम्परेचर, टेम्परेचर जो है डेजर्ट में बहुत ज़्यादा हाई रहता है, दिन में बहुत ज़्यादा हाई रहता है और रात को उतना ही ज़्यादा जो टेम्परेचर जो है लो हो जाता है। तो एक ही दिन में एक्सट्रीम टेम्परेचर देखने को मिलता है, मतलब दिन में बहुत ज़्यादा टेम्परेचर और रात को बहुत ही कम टेम्परेचर हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हाई टेम्परेचर अत्यधिक तापमान रहता है। थर्ड आता है डस्ट स्टॉर्म, ठीक है, यहाँ पे धूल भरी आंधी यहाँ पे चलती हैं। क्यों चलती है? एक तो यहाँ पे रेनफॉल बहुत कम होता है तो मतलब मॉइस्चर यहाँ पे कम है। दूसरा हाई टेम्परेचर, पहले से ही मॉइस्चर कम है, दूसरा हाई टेम्परेचर की वजह से अगर मॉइस्चर होता है तो भी वो इवेपोरेट हो जाता है, पानी की कमी बहुत होती है वहाँ पे, ठीक है। तो टेम्परेचर भी हाई रहता है, इसकी वजह से क्या होता है कि रात को जो है शाम के टाइम में जो धूल भरी आंधी चलती है, ठीक है, हवाओं की जो गति होती है वो तेज़ हो जाती है।
एयर बहुत तेज़ी से फ्लो करती है तो एक तरीके से धूल भरी आंधी यहाँ पे चलती है। नेक्स्ट फोर्थ आता है लैक ऑफ वेजिटेशन। अब हमने देखा कि यहाँ पे स्कारसिटी है, पानी की बहुत कमी है, टेम्परेचर जो है बहुत ज़्यादा हाई होता है और डायरेक्ट सनलाइट जो है वो ऑर्गेनिजम्स पे पड़ती है, ठीक है, लिविंग ऑर्गेनिजम्स पे पड़ती है तो डायरेक्ट उनको इफेक्ट करेगी। पानी की कमी है, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है और तो इसकी वजह से यहाँ पे वेजिटेशन यानी कि वनस्पतियों का अभाव देखने को मिलता है। अगर होंगे भी प्लांट जो यहाँ पे होंगे, डेजर्ट प्लांट जो होंगे वो हमेशा ज़्यादातर हमें सकुलेंट देखने को मिलेंगे, मतलब कांटेदार होंगे वहाँ पे। और जो लीव्स होती हैं उनकी, उनमें एक तरीके से अगर आपने एलोवेरा देखा होगा तो वो उसमें एक वैक्स जैसा आपको कवर्ड रहता है, वो इसलिए ताकि जो ट्रांसपीरेशन है यानी कि जो अगर पानी उसमें जो निकल रहा है उसकी कमी हो, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे पानी जो है अवेलेबल नहीं होता है। तो जो प्लांट्स हैं उन्होंने अपने आप को इस तरीके से अडेप्ट किया हुआ है कि उनमें से पानी जो है कम से कम लॉस हो, ठीक है, पानी का मिनिमम लॉस हो। अगर हमें प्लांट्स भी देखने को मिलते हैं, बड़े-बड़े जो यहाँ पे प्लांट्स होते हैं उनमें जो लीव्स मिलती हैं वो भी बहुत ही छोटी होती हैं, उनका साइज बहुत छोटा होता है, ठीक है। और यहाँ पे जो लीव्स होंगी और जो पेड़ होंगे वो कांटेदार होंगे, वो इसी वजह से कि जो ट्रांसपीरेशन है उसका मतलब पानी का लॉस है वो मिनिमाइज हो सके, कम से कम हो सके, ठीक है। ऑलरेडी पानी का, की यहाँ पे कमी है तो जो प्लांट्स है वो यही कर सकते हैं कि जो एक्सेस लॉस हो रहा है पानी का उसको वो कम कर सके। और जो रूट्स होती हैं प्लांट्स की वो भी बहुत ज़्यादा गहराई तक जाती हैं ताकि पानी की अवेलेबिलिटी हो सके। तो ये कुछ एडेप्टेशन की हमने यहाँ पे बात की। तो ओवरऑल डेजर्ट हम किसी, किसको बोलेंगे कि ऐसा एरिड रीजन अर्थ का जिसमें रेनफॉल बहुत कम होती है या फिर हम बोले कि जो मॉइस्चर है वो इनसफिशिएंट होता है, ठीक है। और हमने देखा कि रेनफॉल के बेसिस पे जो है डेजर्ट का फर्दर जो है उसको कैटेगराइज कर रखा है, low rainfall desert, cold desert, hot desert, low nutrient desert, toxic desert and salty desert, ठीक है। अब हम देखते हैं कैरेक्टर के बारे में। कैरेक्टर जो होते हैं क्या-क्या होते हैं डेजर्ट एनवायरनमेंट के। यहाँ पे स्कारसिटी होती है, वाटर की जो है यहाँ पे कमी है, हाई टेम्परेचर, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर यहाँ पे देखने को मिलता है, डस्ट स्टॉर्म यानी कि धूल भरी आंधी यहाँ पे चलती है और लैक ऑफ वेजिटेशन है कि वनस्पति का यहाँ पे अभाव होता है। तो ये कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, आप इसको नोट कर सकते हो। नेक्स्ट हम पढ़ने वाले हैं मरुस्थलीय आवास के अनुकूलन यानी कि एडेप्टेशन ऑफ डेजर्ट हैबिटेट, यानी कि जो एनिमल जो कि डेजर्ट एरिया में रहते हैं उनमें किस तरीके की एडेप्टेशन पाई जाती है। सबसे पहले हम देखने वाले हैं वाटर कंजर्वेशन, यानी कि जो एनिमल जो कि डेजर्ट एरिया में रहते हैं वो किस तरीके से पानी का संरक्षण करते हैं, कंजर्व करके रखते हैं पानी को। दूसरा है वाटर ऑब्टेनिंग, पानी की कमी बहुत होती है डेजर्ट एरिया में तो पानी किस तरीके से ऑब्टेन करते हैं desert animal. Third is heat tolerance, excess of heat वहाँ पे प्रेजेंट होती है तो हीट को किस तरीके से टॉलरेट करते हैं। प्रोटेक्शन, किस तरीके से अपने आप को सुरक्षित रखते हैं, अपने आप को प्रोटेक्ट करके रखते हैं। ये कुछ एडेप्टेशन होती हैं।
इनके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम वाटर कंजर्वेशन के बारे में पढ़ेंगे, यानी कि जल संरक्षण किस तरीके से करते हैं desert animal. To avoid evaporation through body surface, हमारी बॉडी के अंदर, हमारी बॉडी में से वाटर जो है बहुत हद तक किससे इवेपोरेट हो जाता है, बॉडी सरफेस से, ठीक है। तो इस तरीके से हमारी बॉडी के अंदर, बॉडी से जो है वाटर लॉस होता है। तो जो डेजर्ट एनिमल होते हैं उनमें इस तरह की एडेप्टेशन पाई जाती है कि उनकी बॉडी सरफेस से मिनिमम लॉस होगा वाटर का। किस तरीके से उनमें थिक हाइड प्रेजेंट होते हैं, थिक हाइड जो है डेवलप कर लेते हैं और उनमें जाके छिप जाते हैं, जिसकी वजह से वाटर का लॉस उनकी बॉडी सरफेस से कम से कम होता है। नेक्स्ट है रिडक्शन ऑफ स्वेट ग्लैंड। कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे होते हैं जिनमें स्वेट ग्लैंड एब्सेंट होती है और कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे होते हैं जिनमें स्वेट ग्लैंड जो होती है वो रिड्यूस होती है, जिसकी वजह से क्या होगा, स्वेट जो है कम से कम निकलेगा, पसीना कम से कम निकलेगा और वाटर का लॉस कम से कम होगा। थर्ड इज इम्परवियस स्किन, यानी कि जो स्किन होती है वो मोटी होती है, थिक होती है, जिसकी वजह से भी क्या है, इवेपोरेशन कम होगा। नेक्स्ट है हीट टॉलरेंस। कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जिनमें ऑलरेडी हीट टॉलरेंस की जो है कैपेबिलिटी पाई जाती है। जैसे हम बात करें कैमल की, तो जो कैमल होता है उसमें हीट टॉलरेंस पाया जाता है। नेक्स्ट आता है to avoid loss of moisture through during respiration. Respiration के दौरान मॉइस्चर का लॉस ना हो, इस तरीके की एडेप्टेशन भी प्रेजेंट होती है डेजर्ट एनिमल में, क्योंकि जो एक्सेल, वो जो भी एयर एक्सेल करते हैं, जो भी सांस छोड़ते हैं, वो ऑलरेडी कूल डाउन होती है, ठंडी हो जाती है, जिसकी वजह से मॉइस्चर का लॉस वहाँ पे नहीं होता। थर्ड आता है to avoid loss of water during excretion. Excretion के दौरान भी जो है बहुत ज़्यादा लॉस होता है वाटर का, तो इससे बचने के लिए भी जो है उनमें एक एडेप्टेशन प्रेजेंट होती है कि उनका जो यूरिन है बहुत ज़्यादा कंसनट्रेटेड होता है ऐसे एनिमल्स का जो कि डेजर्ट में रहते हैं, ठीक है। ट्वेंटी फोर परसेंट उनमें क्या होता है, यूरिया प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं वाटर ऑब्टेनिंग, यानी कि डेजर्ट में रहने वाले एनिमल्स किस तरीके से वाटर ऑब्टेन करते हैं, क्योंकि वहाँ पे वाटर की अवेलेबिलिटी बहुत कम होती है, तो उन्हें किस तरीके से पानी मिलेगा। माइग्रेशन, ठीक है, माइग्रेशन या तो वो करेंगे जहाँ पे वाटर भी, जहाँ भी वाटर अवेलेबल है, या तो वहाँ पे जाके वाटर गेन करेंगे, वाटर वहाँ पे उनको मिल जाएगा, तो उन्हें दूर दूर तक जाना पड़ता है पानी के लिए। दूसरा ऑब्टेनिंग वाटर फ्रॉम फूड। कुछ एनिमल में इस तरह की एडेप्टेशन होती है कि जो वो खाना खाती है सॉलिड, उसी में जो भी मॉइस्चर प्रेजेंट है, जो भी वाटर प्रेजेंट है, वो उसी से अपनी जो है वाटर की पूर्ति कर लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है ऑब्टेनिंग वाटर फ्रॉम ब्लड। जो भी कार्निवोरस एनिमल होते हैं जो कि डेजर्ट एरिया में प्रेजेंट होते हैं, वो जो भी दूसरे ऑर्गेनिज्म को जो खाते हैं उसका जो ब्लड होता है उसमें जो वाटर प्रेजेंट है वो उसी से अपने जो है पानी की पूर्ति कर लेते हैं, तो उन्हें एक तरीके से अलग से पानी पीने की ज़रूरत नहीं होती। ऑल्दो रिक्वायरमेंट होती है वाटर की, लेकिन जो भी रिक्वायरमेंट होती है अगर पानी अवेलेबल नहीं है उनको, तो वो उसी से अपने पानी की पूर्ति कर लेते हैं। नेक्स्ट आता है ऑब्टेनिंग वाटर फ्रॉम सीड।
कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं कि जो भी खाना वो खाते हैं, जो भी फ्रूट वो खा रहे हैं, जो कि हर्बीवोरस की अगर हम बात करें, जो भी हर्बीवोरस एनिमल होते हैं वो फ्रूट जो खा रहे हैं उनके सीड में जो वाटर प्रेजेंट होता है उसी से वो अपना वाटर कंज्यूम कर लेते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से कुछ एडेप्टेशन प्रेजेंट होती हैं डेजर्ट एनिमल में जिस जिससे वो वाटर ऑब्टेन करते हैं। कुछ एनिमल ऐसे भी हैं जो भी वो फ्लैशी फूड खाते हैं, जैसे सेकुलेंट जैसे होते हैं, तो वो उनसे ऑब्टेन करते हैं वाटर को, ठीक है, क्योंकि जो भी फ्लैशी लीव्स होती हैं उनकी, उनमें वाटर बहुत ज़्यादा प्रेजेंट होता है, तो उनको खा करके वाटर जो है ऑब्टेन करते हैं। तो ये कुछ एडेप्टेशन है वाटर कंजर्वेशन और वाटर ऑब्टेनिंग हमने अभी पढ़ा है, वाटर किस तरीके से वो कंजर्व करके रखते हैं बॉडी के अंदर और किस तरीके से वाटर ऑब्टेन करते हैं, ठीक है, तो ये आप नोट कर सकते हो। नेक्स्ट हम पढ़ने वाले हैं हीट टॉलरेंस के बारे में, यानी कि ऊष्मा की सहनशीलता की जो है एडेप्टेशन भी पाई जाती है डेजर्ट एनिमल में। तो किस तरीके से हाई हीट को वो जो है टॉलरेट करते हैं वो हम पढ़ने वाले हैं। प्रेजेंस ऑफ लॉन्ग लेग, उनमें जो है लंबी टांगें प्रेजेंट होती हैं, एज बिकॉज वहाँ का टेम्परेचर जो है वो फिफ्टी तक चला जाता है, तो सॉइल का जो टेम्परेचर होता है वो बहुत ज़्यादा हाई होता है। तो उस टेम्परेचर से, उस हीट से एनिमल अपने आप को बचाने के लिए इस तरीके की एडेप्टेशन भी उनमें पाई जाती है कि उनकी अगर जो लेग है उनके वो अगर लंबे होंगे तो वो जो हीट है सरफेस पे उससे अपने आप को बचा पाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट आता है बोरोइंग नेचर। तो कुछ एनिमल ऐसे, कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे हैं जो बिल बना करके रहते हैं, तो उनका जो बिल का टेम्परेचर होता है बाहर के टेम्परेचर से कम होता है, उसमें मॉइस्चर होता है और उनका टेम्परेचर भी कम होता है, जिसकी वजह से वो सर्वाइव कर पाते हैं हीट टेम्परे हीट से, ठीक है। तो इस तरीके का नेचर भी उनका होता है। थर्ड आता है टॉलरेंस अगेंस्ट डिहाइड्रेशन। तो जो एनिमल जो कि डेजर्ट एरिया में रहते हैं वो डिहाइड्रेशन की टॉलरेंस भी उनमें पाई जाती है, ठीक है। ट्वेंटी परसेंट तक कुछ एनिमल ऐसे होते हैं जिनमें ट्वेंटी परसेंट तक अगर डिहाइड्रेशन हो जाए तो वो जो है उनकी डेथ हो जाती है। लेकिन जो डेजर्ट एनिमल होते हैं वो फोर्टी परसेंट तक की डिहाइड्रेशन को जो है टॉलरेट कर पाते हैं, उनमें ये कैपेबिलिटी होती है। तो इस तरीके से जो है डेजर्ट एनिमल जो है हीट को टॉलरेट करते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं प्रोटेक्शन, ठीक है। तो अपने आप को बचाने के लिए भी उनमें कुछ एडेप्टेशन प्रेजेंट होती हैं। वो कौन कौन सी एडेप्टेशन होती है? नोस्ट्रिल। तो जो नोस्ट्रिल होते हैं उनका साइज बहुत ही छोटा होता है, एज बिकॉज वहाँ पे जो टेम्परेचर है बहुत ज़्यादा हाई होता है और वहाँ पे धूल भरी आंधी जो है चलती रहती है, तो इस वजह से जो है उनके जो नोस्ट्रिल का साइज है बहुत छोटा होता है। आईलिड, तो आईलिड जो है होती है उनको एक तरीके से प्रोटेक्शन का काम करती है। कुछ ऐसी होती है जिनकी, कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे होते हैं जिनकी पलकें जो होती हैं, जो आईलिड होती है वो ट्रांसपेरेंट होती है, अगर वो आईलिड उनको कवर भी कर लेती है आई को तो भी उन्हें दिखाई देता है। तो इस तरह की एडेप्टेशन भी उनमें प्रेजेंट होती है, एज बिकॉज वहाँ पे जो है धूल भरी आंधी चलती है तो ये एडेप्टेशन उसी चीज़ से अपने आप को प्रोटेक्ट कर, कराती हैं, ठीक है। पैडेड लेग जो कि ज़्यादातर आपको कहाँ पे देखने को मिलते हैं, अगर आपने कैमल देखा है तो उनमें क्या होता है, पैडेड लेग प्रेजेंट होते हैं, गद्दीदार पैर होते हैं, ठीक है, ताकि वो अपने आप को एक तरीके से प्रोटेक्ट कर पाए। जो भी टेम्परेचर जो सॉइल का है बहुत ज़्यादा गर्म होता है, तो इसीलिए उनमें इस तरह की एडेप्टेशन प्रेजेंट होती है। Fourth one is protective colourance. कुछ एनिमल ऐसे होते हैं जिनका जो कलर होता है होता है वो आसपास के एनवायरनमेंट जैसा ही होता है, ताकि वो प्रीडेटर से अपने आप को बचा पाएँ, ठीक है। नेक्स्ट आता है वीनम, ठीक है। तो कुछ एनिमल्स में जो है पॉइजनस होते हैं, कुछ एनिमल जिसमें पॉइजनस ग्लैंड प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। तो ये कुछ प्रोटेक्टिव एडेप्टेशन होती हैं डेजर्ट एनिमल में। तो ओवरऑल हीट की अगर हम बात करें तो उसमें presence of long leg, burrowing nature, tolerance against dehydration, protection में nostril, eyelid, padded leg, protective colouration and venom, इस तरीके की एडेप्टेशन प्रेजेंट होती है डेजर्ट में रहने वाले एनिमल में, ठीक है। तो एडेप्टेशन में ओवरऑल हमने क्या देखा, वाटर कंजर्वेशन किस तरीके से डेजर्ट एनिमल वाटर को कंजर्व करते हैं, वाटर ऑब्टेनिंग किस कहाँ से और किस तरीके से वाटर को ऑब्टेन करते हैं, हीट टॉलरेंस उष्मा की सहनशीलता किस तरीके से हीट को टॉलरेट करते हैं, प्रोटेक्शन और किस तरीके से अपने आप की सुरक्षा करते हैं, ठीक है। तो ओवरऑल इसमें हमने पढ़ा पढ़ा डेजर्ट है। Hello everyone, welcome back to another video of life science zoology. इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं बीएससी फाइनल ईयर का थर्ड पेपर, यूनिट फोर्थ हमारी चल रही है, जिसमें आज हम पढ़ने वाले हैं Pollution के बारे में, ठीक है। तो बेसिकली एक इंट्रोडक्टिव वीडियो होने वाला है जिसमें हम ये देखेंगे कि Pollution क्या होता है, किस वजह से कोज होता है, पॉल्यूटेंट्स क्या होते हैं। उसके बाद हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं water Pollution के बारे में, soil Pollution के बारे में और air Pollution के बारे में, ठीक है। तो ये एक इंट्रोडक्टिव वीडियो है। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि Pollution क्या होता है। Any undesirable change in physical, chemical and biological characteristics of natural resources. जब भी नेचुरल रिसोर्सेज के फिजिकल, केमिकल और बायोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स में कोई भी अनडिजायरेबल चेंज होता है तो हम उसे Pollution का नाम देते हैं, ठीक है। अनडिजायरेबल चेंज यानी कि अगर हम बात करें जिस तरीके से डेवलपमेंट हो रहा है, इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रहा है, ठीक है, फैक्ट्रीज जो है वो बन रही है, उनसे जितना भी वेस्ट जो मटेरियल निकलता है, जितने भी केमिकल वहाँ पे बनते हैं, वो सब जो है वाटर में, फ्लोइंग वाटर जैसे कि रिवर में डाल दिए जाते हैं। अब जो भी केमिकल वो पानी को एक तरीके से पोल्यूटेंट ही करता है, ठीक है। तो इस तरीके से जो है water Pollution हो गया। और बहुत सारी इस तरह की हार्मफुल गैसेस भी इन्वायरमेंट में रिलीज हो रही है जो कि air Pollution कर रही है, ठीक है। और अगर बाई चांस वो जो केमिकल है डंप हो गए कहाँ पे, सॉइल के अंदर मिक्स हो गए तो डेफिनेटली वो सॉइल की फर्टिलिटी को भी कम कर देंगे, जिससे वेजिटेशन पर भी इफेक्ट करेगा। वेजिटेशन को अगर इफेक्ट करेगा तो ह्यूमन बीइंग भी उससे इफेक्ट होंगे। तो घूम फिर के आ, क्या होता है कि आ, हमारी लाइफ पे भी उसका बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है, क्योंकि एयर जो है, जो हम सांस ले रहे हैं वो पोल्यूटेंट है, जो वेजिटेशन हम ले रहे हैं वो भी इफेक्टेड हो गई है, जो पानी हम पी रहे हैं वो भी जो है इफेक्टेड है, ठीक है। तो ओवरऑल ये पोल्यूशन हमारी लाइफ को बहुत ही ज़्यादा इफेक्ट करते हैं, ठीक है। जो भी अनडिजायरेबल, इसीलिए हमने बोला अनडिजायरेबल चेंज जो हो रहे हैं वो क्या करते हैं, ओवरऑल ह्यूमन बीइंग की लाइफ को इफेक्ट कर रहे हैं, तो हम उसे पोल्यूशन का नाम देते हैं। अब जो एजेंट जो कि पोल्यूशन कोज करता है उसे हम बोलते हैं पोल्यूटेंट्स। पोल्यूटेंट्स क्या होते हैं? The agent bring about the undesirable change in the natural resources. वो एजेंट जो कि जो नेचुरल रिसोर्सेज है उनमें अनडिजायरेबल चेंज को लेकर आते हैं, उन्हें हम बोलते हैं पोल्यूटेंट्स। यानी कि जो पोल्यूशन कोज करते हैं वो क्या होते हैं, पोल्यूटेंट्स, ठीक है। अब जो पोल्यूटेंट्स है उनका फर्दर क्लासिफिकेशन हुआ है on the basis of form, किस फॉर्म में है उनके बेसिस पे जो है पोल्यूटेंट को क्लासिफाई किया हुआ है। जैसे कि हम बात करें प्राइमरी पोल्यूटेंट्स की, प्राइमरी पोल्यूटेंट्स क्या होते हैं, they are release in the same form in which they act as pollutants. अगर हम प्राइमरी पोल्यूटेंट्स की बात करें तो प्राइमरी पोल्यूटेंट्स क्या होते हैं, ये जिस फॉर्म में रिलीज होते हैं इन्वायरमेंट के अंदर उसी फॉर्म में एज ए पोल्यूटेंट भी काम करते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे हम बात करें डीडीटी की, तो डीडीटी इन्वायरमेंट में एज ए फॉर्म डीडीटी ही जो है रिलीज होता है और डीडीटी की तरफ वो एज ए पोल्यूटेंट भी काम करता है। लेकिन सेकेंडरी पोल्यूटेंट में ऐसा नहीं होता, they are not release in the same form in which they act as pollutants. ये जो रिलीज होते हैं जिस फॉर्म में इन्वायरमेंट में रिलीज होते हैं उस फॉर्म में एज अ पोल्यूटेंट ये काम नहीं करते हैं। सर्टेन केमिकल रिएक्शन होती है जिसकी वजह से ये क्या करते हैं, कुछ ऐसे कंपाउंड बनाते हैं या कुछ ऐसे सब्सटेंस बनाते हैं जो कि फर्दर जो है पोल्यूटेंट की तरह वर्क करता है। जैसे कि आपने सुना होगा एसिड रेन के बारे में, तो एसिड रेन किसकी वजह से होती है, सल्फ्यूरिक एसिड की वजह से होती है, ठीक है। तो सल्फ्यूरिक एसिड जो है डायरेक्टली इन्वायरमेंट के अंदर रिलीज नहीं हो रहा है, क्या रिलीज होता है, सल्फर ऑक्साइड। सल्फर ऑक्साइड जो है फर्दर वाटर के साथ में रिएक्शन करता है, उसके बाद में क्या बनता है, सल्फ्यूरिक एसिड, जिसे हम एसिड रेन का नाम दे देते हैं, ठीक है। तो हमने अभी क्या देखा कि जो सल्फर ऑक्साइड है जो कि एक पोल्यूटेंट है, रिएक्ट किया किसके साथ में, वाटर के आ, साथ में, जो कि एक पोल्यूटेंट नहीं होता है, ठीक है। और फर्दर जो है उन्होंने फॉर्म किया सल्फ्यूरिक एसिड, ठीक है, जो कि फर्दर एक क्या है, पोल्यूटेंट है। तो ये क्या किया, इन्वायरमेंट में जिस फॉर्म में जो रिलीज होते हैं वो उस फॉर्म में एज अ पोल्यूटेंट वर्क नहीं करते हैं। फर्दर कुछ केमिकल रिएक्शंस होती हैं जिसके बाद जो भी प्रोडक्ट बनता है, जो कंपाउंड बनता है, वो पोल्यूटेंट की तरह काम करता है, ठीक है। तो ये होते हैं सेकेंडरी पोल्यूटेंट, जिसके एग्जांपल है sulphuric acid, H N O three, smog, P N, ठीक है। तो आप इसको नोट कर सकते हो।
नेक्स्ट हम फर्दर किस तरीके से क्लासिफिकेशन हुआ है पॉल्यूटेंट्स का वो हम पढ़ने वाले हैं on the basis of quantitative and qualitative. ठीक है, क्वांटिटिव क्वांटिटेटिव पॉल्यूटेंट क्या होते हैं, जब इनका कंसंट्रेशन एनवायरनमेंट के अंदर बढ़ जाता है तभी जो है एज ए पॉल्यूटेंट काम करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे हम बात करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड की, तो जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसका प्रेजेंस भी एनवायरनमेंट के अंदर जरूरी होता है। ठीक है, क्योंकि हमारे जो प्लांट है वो फोटोसिंथेसिस तभी करेंगे जब सी ओ टू उन्हें मिलेगी। ठीक है, तो इसलिए इनका जो प्रेजेंस है एनवायरनमेंट के अंदर वो भी जरूरी होता है। लेकिन जब इनका कंसंट्रेशन एनवायरनमेंट के अंदर बढ़ जाता है तो ये एज अ पॉल्यूटेंट फंक्शन करने लग जाते हैं, पॉल्यूटेंट एक्ट करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे क्या मैटर करता है, क्वांटिटी। जब क्वांटिटी यानी कि जो कंसंट्रेशन है वो इंक्रीज हो जाती है किसी भी सब्सटेंस की, तभी जो है वो एज अ पॉल्यूटेंट एक्ट करता है। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं क्वालिटेटिव पॉल्यूटेंट्स की। तो यहाँ पे जो है क्वांटिटी मैटर नहीं करती। हम बात करते हैं डीडीटी की, तो डीडीटी अगर स्मॉल अमाउंट में भी प्रेजेंट है तो भी एज ए ये पॉल्यूटेंट ही काम करेगा, इससे फर्क नहीं पड़ता कि इसकी क्वांटिटी कितनी है। ठीक है, एनी how ये जो है पॉल्यूटेंट की तरह ही फंक्शन करेगा। क्वांटिटेटिव में क्या था, यहाँ पे क्वांटिटी मैटर करती है। अगर ये, अ, जो सी ओ टू का कंसंट्रेशन ज़्यादा हो जाती है एनवायरनमेंट के अंदर तभी एज ये पॉल्यूटेंट फंक्शन करता है, पॉल्यूटेंट एक्ट करता है। लेकिन क्वा-, क्वालिटेटिव की अगर हम बात करें तो अगर ये स्मॉल अमाउंट में भी प्रेजेंट है तो भी एज ये पॉल्यूटेंट ही फंक्शन कर रहा है। नेक्स्ट हम बात करते हैं जो तीसरा मेथड हमें पढ़ना है, बायोडिग्रेडेबल एंड नॉन बायोडिग्रेडेबल। तो नाम से आपको समझ आ रहा होगा, बायोडिग्रेडेबल यानी कि जिनका डिग्रेडेशन हो सकता है, नॉन बायोडिग्रेडेबल यानी कि जिनका डिग्रेडेशन पॉसिबल नहीं है। ठीक है, तो सीवेज की अगर हम बात करें तो इन पे कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म एक्ट करेंगे, बैक्टीरिया एक्ट करेंगे और इनका डिग्रेडेशन पॉसिबल हो जाएगा। ठीक है, तो ये एक तरीके से डिग्रेड हो सकते हैं इन्वायरमेंट में। ठीक है, और अगर हम बात करते हैं नॉन बायोडिग्रेडेबल की तो ये इनका डिग्रेडेशन पॉसिबल नहीं है, लेकिन अगर इन केस इनका डिग्रेडेशन होता भी है तो बहुत ही टाइम लगता है, बहुत ही, अ, लंबा टाइम लगता है। एग्जाम्पल अगेन डीडीटी। ठीक है, तो इस तरीके से हमने देखा कि पॉल्यूटेंट्स के किस तरीके से क्लासिफिकेशन हुई है, primary, secondary, quant-, uh, qualitative, quantitative, biodegradable and non biodegradable. ठीक है, तो ये बहुत ही इंट्रोडक्टिव, अ, वीडियो था। नेक्स्ट हम पढ़ने वाले हैं फर्दर, अ, pollutions के बारे में, जिसमें हम, अ, water Pollution, soil Pollution और air Pollution के बारे में डिस्कस करेंगे। Hey everyone, welcome back to another video of life science zoology. इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं water Pollution के बारे में। लास्ट वीडियो में हमने देखा था, अ, पॉल्यूटेंट्स क्या होता है, पॉल्यूटेंट्स के टाइप्स हमने पढ़े थे। पॉल्यूटेंट क्या होता है, ऐसे एजेंट जो कि पॉल्यूशन को कॉज करता है, हम इसे पॉल्यूटेंट बोलते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक होगा water Pollution. Although it's a huge topic, लेकिन कुछ मेन चीज़ें हम डिस्कस करने वाले हैं, किस वजह से water Pollution कोज होता है, क्या-क्या इफेक्ट होते हैं water Pollution के और किस तरीके से हम water Pollution को कंट्रोल कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि water Pollution क्या होता है। Presence of foreign substances or impurity degrading its quality, thus making it toxic for human being.
Water Pollution क्या होता है? कुछ ऐसे फॉरेन सब्सटेंसेस या कुछ ऐसे टॉक्सिक सब्सटेंसेस या केमिकल जब मिक्स हो जाते हैं वाटर के साथ में तो वो उसकी क्वालिटी को डिग्रेड कर देते हैं, ख़राब कर देते हैं, कम कर देते हैं और पानी को टॉक्सिक बना देते हैं, पॉइजनस बना देते हैं। और वो वाटर जो होता है ह्यूमन लाइफ के लिए, एनिमल लाइफ के लिए हार्मफुल होता है, तो हम उसे बोलते हैं water Pollution. ठीक है, तो क्या होता है? प्रेजेंस ऑफ फॉरेन सब्सटेंसेस और impurity degrading its quality, thus making it toxic for human. Next हम पढ़ते हैं कॉजेज क्या क्या होते हैं, किन कारणों से water Pollution होता है। सॉलिड वेस्ट, सॉलिड वेस्ट की अगर हम बात करें तो फॉर एग्जांपल हम कहीं घूमने गए, अगर हम बीच पे गए तो वहाँ पे वाटर प्रेजेंट है, तो जितना भी रिमेनिंग फूड है या जो भी वेस्ट मटेरियल है हम डायरेक्टली अगर डंप कर देते हैं पानी के अंदर, पानी के अंदर डायरेक्टली हमने उसे फेंक दिया तो पानी जो है वो पोल्यूट हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा, water Pollution वहाँ पे कोज होगा। इंडस्ट्रियल वेस्ट की अगर हम बात करें तो सबसे बड़ा रीज़न होता है, सबसे मेन रीज़न होता है water Pollution का, क्योंकि जो इंडस्ट्रीज़ होती है बहुत ही लार्ज अमाउंट में जो है केमिकल सब्सटेंसेस या फिर हम बोलते हैं बहुत ज़्यादा वेस्ट मटेरियल जो है पैदा करते हैं और वो वेस्ट मटेरियल बहुत ज़्यादा हार्मफुल होता है और डायरेक्टली अगर डंप कर दिया जाता है रिवर के अंदर तो पूरा का पूरा वाटर को वो डैमेज, ख़राब कर देती है, डिग्रेड कर देती हैं और वो वाटर टॉक्सिक हो जाता है। इन केस अगर वो हम कंज्यूम कर लेते हैं, एनिमल कंज्यूम कर लेते हैं या फिर ह्यूमन बीइंग वो कंज्यूम कर लेते हैं तो वो हमारी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक होता है। ठीक है, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा केमिकल्स प्रेजेंट होते हैं, बहुत ज़्यादा टॉक्सिक होता है वो पानी। ठीक है, तो नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं agriculture run off. Agriculture run off की अगर हम बात करें तो आज के टाइम में जो फार्मर होते हैं बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं पेस्टिसाइड का। फॉर एग्जांपल उन्होंने पेस्टिसाइड का छिड़काव किया खेतों में और अगर बारिश आ गई तो जो भी पेस्टिसाइड था वो मिक्स हो जाता है वाटर के साथ में। अब वो सरफेस वाटर जिसके अंदर पेस्टिसाइड मिक्स है वो वाटर पोल्यूट हो चुका है। वो वाटर पोल्यूट जो वाटर पोल्यूट हो चुका है वो वाटर अगर किसी लार्ज वाटर बॉडी के साथ में मिल गया तो वो पूरा का पूरा वाटर भी ख़राब हो जाएगा, water Pollution हो जाएगा। Sewage and waste water, sewage यानी वो वेस्ट जो हम एक तरीके से डोमेस्टिक वेस्ट हम बोल सकते हैं, जो घरों में हमारा कचरा पैदा होता है। वेस्ट वाटर जो कि हम घरों में इस्तेमाल करते हैं, जो पानी, जैसे कि हमने क्लॉथ वॉश की, हमने डिशेस वॉश की, जिसमें डिटर्जेंट मिक्स है, वो भी एक तरीके से पोल्यूट वाटर है। ठीक है, अगर वो किसी लार्ज बॉडी के साथ में मिल जाए, ला, लार्ज वाटर बॉडी के साथ में, तो वो भी पूरा का पूरा वाटर को कंटामिनेट कर देगा, ख़राब कर देगा, पोल्यूट कर देगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं ऑयल स्पिल। जो ऑयल होता है उसका ट्रांसपोर्ट होता है एक कंट्री से दूसरी कंट्री में सी के थ्रू। ठीक है, समुद्रों से बड़े-बड़े जहाज जाते हैं और वो ऑयल का ट्रांसपोर्ट वहाँ से होता है। इन केस अगर ये जो शिप होता है वो डैमेज हो जाए, ठीक है, और लीक हो जाए, तो क्या होगा, वो वाटर जो ऑयल है वो पूरा का पूरा रिलीज हो जाएगी इसमें वाटर में। अब हमें पता है कि वाटर के साथ में ऑयल मिक्स तो होगा नहीं, क्या होगा, जो सरफेस है वाटर का उसमें एक तरीके से वो लेयर बना लेगा, ठीक है। ये ऑयल की लेयर बन गई है। अब ये जो लेयर बन गई है इसकी वजह से क्या होगा, जो लाइट होगी, सनलाइट जो होगी वो पेनिट्रेट नहीं कर पाएगी। सनलाइट पेनिट्रेट नहीं कर पाई है क्योंकि ऑयल ने एक तरीके की लेयर फॉर्म कर ली है वाटर के सरफेस पे। अब जो एक्वेटिक प्लांट है, ठीक है, एक्वेटिक प्लांट जो है, लाइट यहाँ पे प्रेजेंट नहीं है, सनलाइट नहीं है, तो फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाएंगे। फोटोसिंथेसिस नहीं करेंगे, ओ टू रिलीज नहीं होगी, ओ टू रिलीज नहीं होगी तो जितने भी एनिमल्स हैं वो इफेक्ट होंगे, ठीक है। तो एक तरीके से पूरी लाइफ को इफेक्ट कर रहा है, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं इफेक्ट क्या-क्या होते हैं water Pollution के। पहला आता है डेथ ऑफ एक्वेटिक एनिमल, जो अभी हमने देखा कि लाइट जो है पेनिट्रेट नहीं कर पाई है, ऑक्सीजन यहाँ पे नहीं मिली, तो सफोकेशन की वजह से एक्वेटिक एनिमल की डेथ हो गई, ठीक है। तो ये एक रीज़न होता है जहाँ पे जो इफेक्ट करता है एक तरीके से लाइफ को। दूसरा हम देखते हैं reduce amount of light penetration. Fresh water हो चाहे मराइन वाटर हो, दोनों में क्या होता है, अगर सरफे जो सरफेस होता है वाटर का, ठीक है, वो अगर कवर हो जाए तो लाइट वहाँ पे प्रॉपर तरीके से पेनिट्रेट नहीं कर पाएगी और उसकी वजह से प्लांट फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाएंगे। फोटोसिंथेसिस नहीं होगा तो एनिमल की लाइफ भी इफेक्ट होगी। दूसरा, अगर फ्रेश वाटर में पॉल्यूटेंट्स की मात्रा बहुत ज़्यादा जो है मिक्स हो जाए, बहुत ज़्यादा पॉल्यूटेंट्स वहाँ पे मिक्स हो जाए, तो भी वो एक तरीके से इफेक्ट करेगा एनिमल लाइफ को, ठीक है। वाटर बोर्न डिजीज, अगर हम पॉल्यूटेड वाटर को कंज्यूम कर लेते हैं, ख़राब या टॉक्सिक वाटर हमने कंज्यूम कर लिया, उसकी वजह से बहुत सारी बीमारियां भी होती हैं। टाइफाइड की अगर हम बात करें तो हमने अगर कंटामिनेटेड वाटर या ख़राब या पोल्यूटेड वाटर या फिर टॉक्सिक वाटर जो है कंज्यूम कर लिया, पी लिया, तो हमारी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक होता है। यूट्रोफिकेशन की अगर हम बात करें तो यूट्रोफिकेशन में क्या होता है, जो न्यूट्रिएंट वैल्यू होती है पानी की वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाती है। जैसे कि हमने बात की सॉलिड वेस्ट की, ठीक है, या फिर सीवेज की अगर हम बात करें तो ये क्या, अगर हम इसको डायरेक्टली डंप कर देते हैं पानी के अंदर तो न्यूट्रिएंट वैल्यू जो होती है वो इंक्रीज हो जाती है पानी की। ऑल्दो वो हमारे लिए टॉक्सिक होगा लेकिन उसकी न्यूट्रिएंट वैल्यू बढ़ गई है। न्यूट्रिएंट वैल्यू बढ़ने की वजह से क्या होगा कि यहाँ पे जो प्लांट अगर पहले आ, कुछ ही प्लांट यहाँ पे प्रेजेंट थे, ठीक है, अब क्या होगा यहाँ पे पूरा का पूरा जो सरफेस होता है वाटर का वो कवर हो जाता है एल्गी से या हम बोल सकते हैं प्लांट से। तो पूरा का पूरा सरफेस जो था वाटर का वो कवर हो चुका है, जिसकी वजह से क्या होगा, लाइट जो यहाँ पे पेनिट्रेट नहीं कर पाएगी क्योंकि सरफेस जो है वाटर का वो पूरा का पूरा कवर हो गया। लाइट यहाँ पे पेनिट्रेट नहीं कर पाएगी तो ऑफकोर्स सनलाइट नहीं मिल रही है एक्वेटिक प्लांट को, तो वो भी फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाएंगे, ठीक है, वो भी सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। वो सर्वाइव नहीं कर पाए हैं, वो फोटोसिंथेसिस नहीं कर रहे हैं, ऑक्सीजन यहाँ पे रिलीज नहीं हो रही है, तो एनिमल्स को भी क्या है इफेक्ट कर रहे हैं वो, ठीक है। तो एक तरीके से आप देखिए कि आ, किस तरीके से साइकिल जैसा ये फॉर्म चल रहा है कि एक चीज़ इफेक्ट होने से क्या होता है, पूरे का पूरा जो लाइफ है वो इफेक्ट हो रहा है। अब हम देखते हैं कि किस तरीके से water Pollution को हम कंट्रोल कर सकते हैं। पहला है सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट। सीवेज यानी कि जो डोमेस्टिक वेस्ट हम पैदा करते हैं, हमारे घरों से जो कचरा निकलता है उसको हम ट्रीट करके उसके बाद में डिस्पोज करें, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं industry should behave more responsibility, ठीक है। तो ये जो इंडस्ट्रीज इंडस्ट्रियल वेस्ट होता है सबसे बड़ा रीज़न होता है, हम बोल सकते हैं मेन रीज़न होता है water Pollution का। तो ये उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि जो भी वो वाटर रिलीज़ कर रहे हैं या तो वो ट्रीट करें या एक अलग तरीके से उसको जो है डिस्पोज करना चाहिए, ठीक है, सिस्टमेटिक और मैनेज तरीके से। डायरेक्टली अगर आप बिना उसको ट्रीटमेंट दिए, बिना उसको ट्रीट करें, डायरेक्टली वो वेस्ट पूरा का पूरा फ्रेश वाटर में मिक्स कर दोगे तो वो जो है बहुत लार्ज अमाउंट में water Pollution कोज करेगा। नेक्स्ट है preventing soil erosion. Preventing soil erosion से आप क्या समझते हो? आज के टाइम में है जो डिफॉरेस्टेशन यानी कि बहुत ज़्यादा मात्रा में पेड़ों को काटा जा रहा है क्योंकि पॉल्यूशन पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, ठीक है। पॉपुलेशन बढ़ गई है तो लोग जो है डिफॉरेस्टेशन कर रहे हैं, अपने घरों को बना रहे हैं और पेड़ों को काट रहे हैं, ठीक है। अब अगर कहीं भी प्लांट प्रेजेंट है तो जो भी सॉइल है उसको बाउंड करके रखेंगे, उसे बहने नहीं देंगे। वहीं पे हम सरफेस की, प्लेन सरफेस की बात करें जहाँ पे कोई वेजिटेशन नहीं है, प्लेन सरफेस है, कुछ भी प्रेजेंट नहीं है, तो डायरेक्टली बारिश आएगी, कोई कुछ भी पानी आएगा और वो डायरेक्टली सॉइल इरोजन हो जाएगा। सॉइल इरोजन से भी water Pollution होता है, ठीक है। अगर पेड़ होंगे, वो जो सॉइल है वो बाउंडेड रहेगी, water Pollution नहीं होगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं एडेप्टिंग ऑर्गेनिक फार्मिंग, ठीक है। ऑर्गेनिक फार्मिंग को हमें अपनाना चाहिए, जो हमारे मैन्योर बनती है उसका यूज़ करना करना चाहिए। जो पेस्टिसाइड होते हैं और जो हार्मफुल केमिकल्स होते हैं उसका इस्तेमाल कम से कम करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। दूसरा आता है educating people and media involvement, ठीक है। एजुकेशन सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। जब तक लोग अवेयर ही नहीं होंगे कि water Pollution क्या होता है, किस तरीके से हमें इफेक्ट कर रहा है, किस वजह से कोज हो रहा है, उसके इफेक्ट क्या क्या हैं और किस तरीके से हम कंट्रोल कर सकते हैं इसको, जब तक ये लोगों को नहीं पता होगा तब तक हम इसको कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो अवेयरनेस और एजुकेशन बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। हमारी जो अर्थ है उसमें 97% वाटर ऐसा है जो कि हम इस्तेमाल ही नहीं कर सकते, ठीक है। बाकी जो 3% रिमेनिंग वाटर है वो भी हम अपनी एक्टिविटी से जो है वो ख़राब कर दे रहे हैं, पोल्यूटेड कर दे रहे हैं उस वाटर को भी। तो अब ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम अपनी जिम्मेदारियों को समझें और अपनी जो जो भी हम अपने लेवल पे काम कर सकते हैं एटलीस्ट उसे कोशिश करें उसे करने की। सॉलिड वेस्ट की अगर हम बात करें तो हम इसे अपने लेवल पे जो है इसको सुधार सकते हैं। एग्रीकल्चर रन ऑफ, इसको भी हम आसानी से जो है ट्रीट कर सकते हैं, सीवेज एंड वेस्ट वाटर। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिनको हम अपने लेवल पे चेंज लेके आ सकते हैं। अगर ये चेंज हो जाएगा तो इस ये जो है बहुत लार्ज अमाउंट पे, बहुत ही लार्ज लेवल पे जो है एक तरीके से चेंज हमें देखने को मिलेगा और जो water Pollution हो रहा है उसमें हमें चेंज नज़र आएंगे। ठीक है, तो अवेयरनेस की अगर हमने बात करी तो अवेयरनेस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, एजुकेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लोगों को ये पता होना चाहिए कि water Pollution किस तरीके से कोज होता है और ये हमारी लाइफ को कितना इफेक्ट कर रहा है और क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है हमारी कि हम इसको ट्रीट करें। ठीक है, तो ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाइए, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझिए। I hope आप इन्वायरमेंट के बारे में सोच, सोचेंगे और इस पर अमल करेंगे। Hey everyone, welcome back to another video of life science zoology. इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं air Pollution के बारे में। लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था water Pollution क्या होता है, हमने पोल्यूटेंट्स के बारे में पढ़ा था, पोल्यूटेंट्स क्या होते हैं, ऐसे कुछ एजेंट जो कि Pollution को कोज करते हैं हम उन्हें पोल्यूटेंट्स बोलते हैं। आज का हमारा टॉपिक है air Pollution. तो air Pollution होता क्या है, air Pollution के कॉजेज यानी कि किन कारणों की वजह से air Pollution होता है, इफेक्ट यानी कि प्रभाव क्या क्या होते हैं air Pollution के, और कंट्रोल मेजर्स यानी कि किस तरीके से air Pollution को कंट्रोल किया जा सकता है, वो सब हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे air Pollution क्या होता है। Any quantitative as well as qualitative changes in normal composition of air. तो जो नॉर्मल कॉम्पोजिशन होती है एयर की, अगर उसमें किसी भी तरीके का quantitative as well as qualitative change अगर आ जाए और वो जो चेंज होगा वो एक तरीके से हार्मफुल इफेक्ट करेगा, नेगेटिव इफेक्ट करेगा लाइफ को, ह्यूमन लाइफ को, प्लांट लाइफ को या फिर एनिमल लाइफ को, उसे हम कहेंगे air Pollution. क्वांटिटेटिव चेंज से आप क्या समझते हो? हमने क्वांटिटेटिव पोल्यूटेंट्स के बारे में पढ़ा था। फॉर एग्जाम्पल हम सी ओ टू की अगर हम बात करें तो जो नॉर्मल कॉम्पोजिशन होता है सी ओ टू का एनवायरनमेंट के अंदर वो ज़रूरी भी होता है, लेकिन अगर उसका कॉम्पोजिशन या फिर उसका जो परसेंटेज है एनवायरनमेंट में वो इंक्रीज हो गया तो वो एज अ पोल्यूटेंट भी एक्ट करने लगता है। ठीक है, तो उसे हम बोलेंगे क्वांटिटेटिव पोल्यूटेंट, क्योंकि जब उसकी क्वांटिटी इंक्रीज हो गई, ठीक है, तभी वो एज अ पोल्यूटेंट एक्ट कर रहा है। अगर हम बात करें क्वालिटेटिव पोल्यूटेंट की, तो इससे फ़र्क नहीं पड़ता, ये मैटर नहीं करता कि इसकी क्वांटिटी कितनी है। अगर वो बहुत ही कम अमाउंट में या बहुत ही कम क्वांटिटी में भी प्रेजेंट है तो भी वो एज ए पोल्यूटेंट ही एक्ट करता है। ठीक है, तो ये डिफरेंस होता है क्वांटिटेटिव पोल्यूटेंट और क्वालिटेटिव पोल्यूटेंट में। तो जो नॉर्मल कॉम्पोजिशन होता है एयर का, अगर उसमें किसी भी तरीके का चेंज आ जाता है, चेंज की अगर हम बात करते हैं मतलब हम कंपैरिजन कर रहे हैं, नॉर्मल वैल्यू से जो चेंज हुआ उससे हम कंपेयर कर रहे हैं। ठीक है, तो किसी भी तरीके का क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव चेंज अगर हो जाता है नॉर्मल कॉम्पोजिशन जो होती है एयर की, और वो जो चेंज है वो एक तरीके से इंजीरियस होता है, हार्मफुल होगा ह्यूमन लाइफ के लिए, प्लांट लाइफ के लिए, एनिमल लाइफ के लिए या प्रॉपर्टी के लिए, हम उसे क्या कहेंगे, air Pollution. ठीक है, तो ह्यूमन लाइफ को इफेक्ट कर रहा है समझ में आता है, प्लांट को इफेक्ट कर रहा है, एनिमल को इफेक्ट कर रहा है, मतलब लाइफ को इफेक्ट कर रहा है, लेकिन प्रॉपर्टी को किस तरीके से इफेक्ट कर रहा है। फॉर एग्जाम्पल ये कोई भी प्रॉपर्टी है, ठीक है, और यहाँ पे पॉल्यूटेंट्स की लेयर है, ठीक है, यहाँ पे पॉल्यूटेंट पार्टिकल की लेयर है। जैसे ही बारिश होती है ये वाटर के साथ में मिक्स होकर किसी भी तरीके का कंपाउंड फॉर्म करेंगे, ठीक है। ये कंपाउंड जो होगा वो इफेक्ट करेगा प्रॉपर्टी को, ठीक है, इसको ये हार्मफुल इफेक्ट करेगा, ठीक है। तो इस तरीके से जो एयर पोल्यूशन है वो किसको कंट्रोल इफेक्ट कर रहा है, ह्यूमन लाइफ को भी इफेक्ट कर रहा है, प्लांट्स को भी इफेक्ट कर रहा है, एनिमल्स को भी इफेक्ट कर रहा है और प्रॉपर्टी को भी इफेक्ट कर रहा है। अब हम पढ़ते हैं कॉजेज, किन कारणों की वजह से एयर पोल्यूशन होता है। इसको हमने फर्दर दो कैटेगरी में डिवाइड कर रखा है, सस्पेंडेड पार्टिकल मैटर जिसमें हम सॉलिड और लिक्विड के बारे में डिस्कस करेंगे। ये जो पॉल्यूटेंट्स होते हैं इनका जो साइज होगा वो कितना होगा, डायमीटर जो होगा 0.02 माइक्रोमीटर से लेकर के 100 माइक्रोमीटर तक इसका डायमीटर होगा। वहीं पे अगर हम गैसेस पॉल्यूटेंट्स की बात करें तो इसमें हम सिर्फ गैसेस को कंसिडर कर रहे हैं, ठीक है। तो फर्दर हमने इसको दो कैटेगरी में डिवाइड कर रखा है, सस्पेंडेड पार्टिकल मैटर और गैसेस पॉल्यूटेंट्स। अब हम पढ़ते हैं सस्पेंडेड पार्टिकल मैटर्स की अगर हम बात करें तो इसमें भी फर्दर दो तरीके से नेचुरल सोर्सेज और man made, man made sources को हमें डिस्कस करना है। नेचुरल सोर्सेज क्या होते हैं? वॉल्केनिक इरप्शन, यानी कि जो ज्वालामुखी होता है उससे जो भी सॉलिड या फिर लिक्विड जो निकलता है वो भी एयर पोल्यूशन को कोज करता है। मैन मेड सोर्सेज जो होते हैं यानी कि जो इंडस्ट्रीज़ की अगर हम बात करें तो बहुत ही लार्ज स्केल में इंडस्ट्रीज जो है वो एयर पोल्यूशन को कोज करती है, water Pollution को भी कोज करती है, ठीक है। तो इंडस्ट्रीज जो होती हैं वो सबसे ज़्यादा पोल्यूशन को कोज करेंगे। जो भी हम पोल्यूशन पढ़ेंगे उसमें आपको इंडस्ट्रीज जो है एज ए कोज ज़रूर नज़र आएगा। गैसेस पॉल्यूटेंट्स की अगर हम बात करें तो नेचुरल सोर्सेज होते हैं फॉरेस्ट फायर, जो जंगल होते हैं उनमें उनमें अगर आग लग जाती है तो वो बहुत बड़े पैमाने पे एयर पोल्यूशन कोज करते हैं। सेकंड है man made sources. Man made sources की अगर हम बात करें बर्निंग ऑफ वुड, तो ये एक एग्जांपल है। लेकिन अगर आप कुछ भी जलाते हो, ठीक है, तो वो सब जो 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 भी चीज़ आप बर्न करते हो फाइनली वो क्या कोज करता है, एयर पोल्यूशन ही कोज करता है। ये कुछ कारण हो गए एयर पोल्यूशन के। अब हम पढ़ते हैं इफेक्ट क्या क्या होते हैं, ठीक है, उनके प्रभाव क्या क्या होते हैं, एयर पोल्यूशन का प्रभाव क्या क्या होता है लाइफ के ऊपर। Harmful for aquatic life. Aquatic life की अगर हम बात करें तो जो एक्वेटिक प्लांट जो होते हैं, एक्वेटिक एनिमल जो होते हैं, उनको भी वो इफेक्ट करेगा। किस तरीके से? क्योंकि जो एयर है वो पोल्यूटेड है, ठीक है, तो एक तरीके से पोल्यूटेड एयर को अंदर ले रहे हैं, ठीक है, और वो डेफिनेटली उनके अंदर प्रॉब्लम को क्रिएट करने वाला है। नेक्स्ट है इफेक्ट ऑन मटेरियल। अभी जो हमने देखा कि जो इन्वायरमेंट है उसमें एक पोल्यूटेंट की लेयर जो है वो बन चुकी है, वाटर के साथ में मिक्स हो गए वो किसी भी तरीके का कंपाउंड फॉर्म करेगी और वो जो कंपाउंड है वो क्या करेगा, इफेक्ट करेगा प्रॉपर्टी को। तो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली एयर पोल्यूशन जो है वो सबको ही इफेक्ट कर रहा है।
नेक्स्ट आता है रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम इन ह्यूमंस। तो आज के टाइम में कुछ रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम, जैसे कि अगर हम अस्थमा की बात करें तो बहुत ही नॉर्मल डिजीज हो, हो चुकी हैं, ठीक है, क्योंकि जो गैस हम अंदर ले रहे हैं, ठीक है, वो सारे के सारी एयर जो है वो पोल्यूटेंट है, जिसकी वजह से हमारे अंदर बहुत सारे रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स हो रहे हैं। ग्लोबल वार्मिंग की अगर हम बात करें तो कुछ ऐसी गैसेस होती हैं जो हीट पैदा करती हैं। फॉर एग्जांपल ये प्लेनेट है तो कुछ गैसेस एग्जांपल के तौर पे हम ले रहे हैं सी ओ टू। इनका जो प्रॉपर्टी होता है ये होता है कि हीट को ट्रैप्ड कर लेते हैं अंदर, लेकिन बाहर नहीं जाने देते, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होता है, हम अर्थ की बात करें तो यहाँ पे सनलाइट तो आ चुकी है अंदर, लेकिन ये बाहर नहीं जा पा रही, एस्केप नहीं कर पा रही, जिसकी वजह से यहाँ का जो टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है, जिसे हम बोलते हैं ग्लोबल वार्मिंग। ये बहुत बड़ा टॉपिक है जिसको हम कभी अलग वीडियो में कंप्लीट तरीके से डिस्कस करेंगे, ठीक है। अब हम देखते हैं कंट्रोल मेजर, किस तरीके से हम air Pollution को कंट्रोल कर सकते हैं। प्लांटेशन, तो किसी भी तरीके के Pollution की अगर हम बात करें, ठीक है, भले वो noise. pollution हो, भले वो water Pollution हो, भले वो air Pollution हो, ठीक है, उसमें जो है प्लांट्स उसको कंट्रोल करने में बहुत बड़ा योगदान देते हैं। जितना आप प्लांट लगाएंगे, जितना आप प्लांटेशन करेंगे, उतना बेनिफिशियल होगा ह्यूमन लाइफ के लिए, ठीक है। तो अगर हम ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट लगाएंगे तो बहुत हद तक हम air Pollution को कंट्रोल कर सकते हैं, water Pollution को भी हम कंट्रोल कर सकते हैं। और जो वुड होता है बहुत अच्छा एब्जॉर्ब करता है नॉइज़ को भी, तो noise. pollution को भी कम करेगा। सेकंड आता है nuclear exposure and war should be stopped, ठीक है। तो जितने भी ये युद्ध होते हैं जिसमें न्यूक्लियर एक्सपोजर होता है, ये बहुत बड़ी तादाद में जो है air Pollution को कोज करता है। तो हमें कोशिश करनी चाहिए, ऑल्दो ये हमारे पर्सनली हम इसको कंट्रोल नहीं कर सकते, बट फिर भी ये जो न्यूक्लियर एक्सपोजर होते हैं या जो वॉर होते हैं ये रोक देने चाहिए, ठीक है। थर्ड आता है मॉडिफिकेशन ऑफ प्रोसेस और इक्विपमेंट अल्टरनेशन। तो आज जैसे जैसे डेवलपमेंट हो रहा है, बहुत ज़्यादा सुविधाएं बढ़ रही हैं। पहले के टाइम में लकड़ियाँ जला के खाना बनाया जाता था, आज के टाइम में उसके बाद स्टोव जो है वो आ गए, ठीक है। आज के टाइम में हम इंडक्शन का यूज़ कर रहे हैं, हम गैस का यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो उससे जो Pollution है वो बहुत कम हुआ है, ठीक है। तो ये एक ड्रास्टिक चेंज आया है, क्योंकि ये अगर ये हर कोई अपना रहा है तो ये बहुत बड़े लार्ज स्केल पे जो है चेंज लेकर आया है, ठीक है। तो जैसे जैसे मॉडिफिकेशन हुआ है इक्विपमेंट्स का, उसी तरीके से जो है air Pollution को हम काफ़ी हद तक कंट्रोल कर पा रहे हैं। सस्टेनेबल मोबिलिटी की अगर हम बात करें तो पर्सनल व्हीकल का जो यूज़ करते हैं लोग, जैसे चार लोग जा रहे हैं, अलग अलग गाड़ियाँ लेके जा रहे हैं, लेकिन वही चार लोग एक साथ बैठ करके एक ही कार को शेयर भी कर सकते हैं, या हम पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन का भी यूज़ कर सकते हैं। अगर थोड़ी दूर हम जाना है तो हम साइकिल का भी यूज़ कर सकते हैं या बाय फुट भी जा सकते हैं। तो ये चीज़ें हम अपने आप में चेंज ला के कर सकते हैं, जो कि अगर हर कोई ये चीज़ें अपनाने लगा तो बहुत बड़ा बड़े स्केल पे जो है ये चेंज हमें देखने को मिलेगा और काफ़ी हद तक हम air Pollution को कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है।
तो ये हमने पढ़ा air Pollution क्या होता है, किन कारणों की वजह से होता है, इफेक्ट क्या क्या होते हैं air Pollution के और किस तरीके से हम air Pollution को कंट्रोल कर सकते हैं। Welcome back to another video of life science zoology. इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं soil Pollution के बारे में। लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था air Pollution के बारे में, ठीक है। तो आज का हमारा टॉपिक है soil Pollution. तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि soil Pollution क्या होता है, मीनिंग क्या है soil Pollution का, किस कारणों की वजह से होता है, कॉजेज पढ़ेंगे हम और इफेक्ट उसके प्रभाव क्या क्या होते हैं, and then will go with the control measures, किस तरीके से हम उसको कंट्रोल कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं soil Pollution एक्चुअली में क्या होता है। कंटामिनेशन ऑफ सॉइल, कंटामिनेशन यानी कि संदूषण, ठीक है। तो जो सॉइल होती है, जैसे उसकी क्वालिटी ख़राब हो जाती है, उसकी फर्टिलिटी कम हो जाती है, तो हम उसे बोल सकते हैं कि ये soil Pollution है, ठीक है। सॉइल की क्वालिटी अगर ख़राब हो गई, उसमें वेजिटेशन ग्रो होना कम हो गया, ठीक है, तो सॉइल की क्वालिटी वहाँ पे ख़राब हो चुकी है, तो वो क्या है, soil pollution. Upper most layer of the earth crust. अगर हम सॉइल की बात करें तो सॉइल क्या है, upper most layer of earth crust. Earth जो है हमारी, उसमें बेसिकली थ्री लेयर होती है, ठीक है। ये अर्थ है, जो अपर मोस्ट लेयर होती है, जो ऊपर ऊपर जो लेयर है उसको हम बोलते हैं क्रस्ट, ठीक है। अंदर की तरफ क्या है, mantle, and then inner most layer क्या है, कोर, ठीक है। तो ये तीन लेयर होती हैं अर्थ की, कौन कौन सी, क्रस्ट, मेंटल, कोर, ठीक है। तो ये जो सॉइल है, अगर हम सॉइल की बात करें तो क्या है, upper most layer of the earth crust, crust layer की अपर मोस्ट लेयर है, ठीक है। रिड्यूसिंग सॉइल क्वालिटी, तो सॉइल की क्वालिटी जो हो, होती है वो ख-, क-, कम हो रही है, हम बोल सकते हैं खराब हो रही है। This making it inhabitable for organisms, ठीक है। तो जो भी ऑर्गेनिज्म, अगर हम माइक्रो ऑर्गेनिज्म की बात करें जो कि सॉइल में सर्वाइव करते हैं, या हम वेजिटेशन की बात करें या प्लांट्स की बात करें जो कि सॉइल से अपना न्यूट्रिशन ले रहे हैं, अगर सॉइल की क्वालिटी ख़राब हो गई, उसकी फर्टिलिटी कम हो गई, यानी कि उसमें न्यूट्रिशन वैल्यू कम हो गई, it means वो डायरेक्टली किसको अफेक्ट करेगी, प्लांट्स को, ठीक है। और अगर उसकी क्वालिटी ख़राब हो गई तो जितने भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म सॉइल में रह रहे हैं उनके लिए भी वो क्या है, इनहैबिटेबल है, ठीक है। नेक्स्ट हम देखने वाले हैं कि कॉजेज, किन कारणों की वजह से soil Pollution होता है। सबसे पहले आता है इंडस्ट्रियल एक्टिविटी। तो जितने भी पॉल्यूशन हम पढ़ेंगे उसमें आप कॉजेज के अंदर इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़ को ज़रूर देखेंगे, क्योंकि इंडस्ट्री जो होती हैं वो water Pollution भी करती हैं, noise. Pollution भी करती हैं, air Pollution भी करती हैं और soil Pollution भी करती हैं, ठीक है। तो इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़ की वजह से ज़्यादातर पॉल्यूशन होते हैं, ठीक है, क्योंकि इनका जो वेस्ट होता है वो एक तरीके से उसमें बहुत ज़्यादा केमिकल्स होते हैं और यहाँ पे किसी भी तरीके कोई ट्रीटमेंट नहीं होता, यानी कि जो जितनी भी इंडस्ट्रीज़ है वो बिना ट्रीटमेंट के अपना वेस्ट मटेरियल या तो सॉइल में डंप कर देते हैं या वाटर के अंदर डंप कर देते हैं, जिसकी वजह से सॉइल की क्वालिटी भी ख़राब है, वाटर भी ख़राब हो चुका है, water Pollution भी हुआ है, soil Pollution भी हो जाता है, ठीक है। तो अगर आप कॉजेज पढ़ेंगे तो इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़ की वजह से ज़्यादातर पॉल्यूशन होते हैं।
ठीक है, जो इंडस्ट्रीज का वेस्ट निकलता है उसमें बहुत ही ज़्यादा केमिकल्स होते हैं, तो ये लार्ज अमाउंट में पैदा होता है और जितना भी केमिकल या जितना भी लिक्विड अगर पैदा हुआ तो वाटर में डंप कर दिया जाता है या सोइल में डंप कर दिया जाता है। ठीक है, जिसकी वजह से क्या होता है, सोइल की फर्टिलिटी कम हो गई। ठीक है, एक तो उसकी क्वालिटी ख़राब हो गई, फर्टिलिटी भी कम हो गई, तो जितनी दूर में उन्होंने सोइल में अंदर जितना भी दूरी पे उन्होंने अपना वेस्ट डाला है वहाँ पे वेजिटेशन ग्रो नहीं कर सकती। ठीक है, क्योंकि वह बहुत ज़्यादा केमिकल होते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं modern agriculture practices. Modern agriculture practices से आप क्या समझते हो कि आज के टाइम में क्या है, पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो गई है। ठीक है, तो डिमांड बहुत ज़्यादा होती है, राइट। ठीक है, यानी कि खाने के लिए फूड की डिमांड बहुत ज़्यादा है, लेकिन उसी डिमांड को पूरा करने के लिए आजकल फार्मर्स क्या कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा पेस्टिसाइड्स का, केमिकल फर्टिलाइजर्स का यूज़ कर रहे हैं, जिससे क्या होता है, पैदावार तो बढ़ जाती है लेकिन जो क्वालिटी होती है सॉइल की वो ख़राब हो जाती है। ठीक है, क्योंकि जो भी केमिकल्स वहाँ पे डाले जाते हैं, जैसे ही रेन हुई वो जितने भी केमिकल थे वो पानी के साथ मिल करके पेनिट्रेट कर जाते हैं सोइल के अंदर, जिसकी वजह से धीरे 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 क्या होता है, वो सोइल की क्वालिटी होती है वो ख़राब हो जाती है। ठीक है, तो ये भी क्या है, soil Pollution. नेक्स्ट हम पढ़ने वाले हैं माइनिंग एक्टिविटी। माइनिंग से आप क्या समझते हो कि जितने भी प्रेशियस मटेरियल या वैल्यूएबल मटेरियल या फिर वैल्यूएबल चीज़ें जो होती हैं, जो हम निकालते हैं ग्राउंड से, सॉइल से, उसको हम माइनिंग बोलते हैं। फॉर एग्जांपल गोल्ड की माइनिंग अगर की गई तो गोल्ड के साथ में अकेला गोल्ड ही नहीं निकलेगा, बाय प्रोडक्ट भी बहुत सारे निकलते हैं। वो जो बाय प्रोडक्ट निकलते हैं उनको अच्छी तरीके से अगर डिस्पोज नहीं किया गया तो उनकी वजह से भी soil Pollution होता है। फोर्थ आता है बायोलॉजिकल एजेंट्स। बायोलॉजिकल एजेंट से आप क्या समझते हो कि बायोलॉजिकल यानी कि living, for example animals, human beings, plants. ठीक है, तो ये एजेंट इनकी वजह से भी क्या होता है, soil Pollution होता है। किस तरीके से, फॉर एग्जांपल हम जो होते हैं, हमारा जितना भी एक्सक्रीट होता है, ठीक है, हमारा जितना भी एक्सक्रीट प्रोडक्ट होता है, एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट जो भी होता है, वो क्या करता है, soil Pollution कोज करता है। फिफ्थ आता है accidental oil spills. Accidental oil spill जो होता है ज़्यादातर आपको देखने को मिलेगा जहाँ पे पेट्रोल पंप वगैरह होते हैं, वाटर सॉरी ऑयल के स्टोरेज होते हैं, वहाँ पे क्या होता है, अगर एक्सीडेंट की वजह से या कुछ भी कारणों की वजह से जो ऑयल है वो स्पिल हो जाता है या सॉइल के साथ में मिक्स हो जाता है, तो वहाँ पे क्या होता है, सॉइल को पूरी तरीके से वो ख़राब कर देता है, तो वहाँ पे किसी भी तरीके की कोई वेजिटेशन ग्रो नहीं करेगी इन फ्यूचर। ठीक है, तो ये हो गए कॉजेज जिसमें हमने देखा industrial activities, modern agriculture practices, mining activities, biological agents और एक्सीडेंटल ऑयल स्पिल्स। ठीक है, तो ये कुछ कारण हैं जिनकी वजह से soil Pollution होता है। soil Pollution से आप क्या समझते हो, जब सॉइल की क्वालिटी जो है या फर्टिलिटी जो है वो ख़राब हो जाती है तो वो क्या कहलाता है, soil Pollution.
नेक्स्ट हम देखने वाले हैं इफेक्ट, इसके प्रभाव क्या-क्या होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आता है डिक्रीजेस सॉइल फर्टिलिटी। जाहिर सी बात है अगर सॉइल के साथ में किसी भी तरीके की कोई केमिकल मिक्स हो गया तो सबसे पहला इफेक्ट जो होता है सॉइल पे होता है कि उसकी जो फर्टिलिटी होती है वो कम हो जाती है, ठीक है। फर्टिलिटी कम हो जाती है तो इसका डायरेक्टली इफेक्ट किस पे पड़ेगा, वेजिटेशन या प्लांट्स पे, ठीक है, क्योंकि फर्टिलिटी कम हो गई इट मीन्स उसमें जितने भी न्यूट्रिशन वैल्यू थी वो कम हो गई है, और प्लांट्स जो है अपना न्यूट्रिशन कहाँ से लेंगे, सॉइल से। अब सॉइल की फर्टिलिटी कम हो गई इट मीन्स वो डायरेक्टली किसको अफेक्ट करेगा, प्लांट्स को। On growth of plant, second effect जो हमें देखने को मिल रहा है, प्लांट की ग्रोथ पे इफेक्ट करेगा, क्योंकि जो प्लांट है अपना न्यूट्रिशन लेंगे कहाँ से, सॉइल से। अब सॉइल में ही न्यूट्रिशन वैल्यू ऑलरेडी कम है तो प्लांट की ग्रोथ भी अच्छे से नहीं होगी। थर्ड आता है ह्यूमन हेल्थ। अब ह्यूमन की हेल्थ भी इफेक्ट होगी, किस तरीके से होगी, यहाँ पे देखिए सॉइल की फर्टिलिटी कम होगी, सॉइल की फर्टिलिटी कम होगी, डायरेक्ट इफेक्ट पड़ रहा है प्लांट से। अब जो ह्यूमन बीइंग है वो प्लांट को ही कंज्यूम करते हैं। अब प्लांट की जो, एक तरीके से हम बोल सकते हैं प्लांट्स के अंदर ही न्यूट्रिशन वैल्यू कम है, तो ह्यूमन जो है किसको कंज्यूम कर रहा है, प्लांट्स को। तो प्लांट्स में ही ऑलरेडी क्या है, न्यूट्रिशन वैल्यू कम है, तो ह्यूमन हेल्थ पे डायरेक्टली इसका इफेक्ट पड़ता ही है, ठीक है। फोर्थ आता है effect on landscape, air and odour pollution. तो अगर सॉइल जो है पॉल्यूशन, सॉइल के अंदर पॉल्यूशन है, soil Pollution हो चुका है, तो वहाँ पे क्या होता है, एक ऑर्डर फैल जाता है, ठीक है, जिसको आप बोल सकते हो बहुत ही बुरी स्मेल एक तरीके से फैल जाती है, तो एक ऑर्डर पॉल्यूशन भी पैदा हो जाता है अगर soil Pollution है तो। फिफ्थ हम पढ़ते हैं effect on ecosystem and biodiversity. Ecosystem पर भी इसका इफेक्ट पड़ता है, किस तरीके से पड़ता है, अभी हमने पढ़ा कि प्लांट्स की हेल्थ को, प्लांट जो है उसको इफेक्ट कर रहा है, ह्यूमन की हेल्थ को जो है इफेक्ट हो रहा है यहाँ पे। तो हमने क्या पढ़ा था, ecosystem क्या होता है, it's a kind of interaction between biotic and abiotic factor. अगर हम बायोटिक फैक्टर की बात करें मतलब लिविंग फैक्टर, लिविंग फैक्टर मतलब प्लांट्स और एनिमल को हमने कंसिडर किया, नॉन लिविंग फैक्टर मतलब टेम्परेचर, सॉइल, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं ecosystem की, तो ecosystem क्या है, बायोटिक और एबायोटिक फैक्टर में इंटरेक्शन की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ecosystem के बारे में हमने बोला कि ecosystem में इफेक्ट हो रहा है, ecosystem में बायोटिक फैक्टर यानी कि प्लांट और एनिमल तो इफेक्ट कर रहे हैं, एबायोटिक फैक्टर तो सॉइल खुद है, मतलब पूरा का पूरा ecosystem में इफेक्ट हो रहा है अगर soil Pollution हो रहा है तो, ठीक है। नेक्स्ट आता है कंट्रोल मेजर, किस तरीके से हम soil Pollution को कंट्रोल कर सकते हैं। पहला है prevention of soil erosion. Soil erosion को सबसे पहले रोकना होगा, ठीक है। सॉइल इरोजन को हम कैसे रोकेंगे, पिछले वीडियो में भी हमने डिस्कस किया था कि ज़्यादा से ज़्यादा आप प्लांट्स लगाएंगे तो प्लांट्स के जो रूट है वो बाउंड करके रखता है सॉइल को, ठीक है। तो जिसकी वजह से क्या होता है, सॉइल इरोजन कम से कम होता है। तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट्स लगाने चाहिए, प्लांटेशन करनी चाहिए। नेक्स्ट आता है production and use of natural fertilizers, ठीक है। जितने भी केमिकल फर्टिलाइजर्स हैं उनको या तो उनका यूज़ एकदम से बैन कर देना चाहिए या जितना हो सके आप उसका यूज़ कम करिए, ठीक है। जिसकी वजह से क्या होगा, एक तरीके से जो न्यूट्रिशन वैल्यू होती है सॉइल के अंदर वो मेंटेन रह पाएगी और उसका, उसके अंदर जितने भी केमिकल्स हैं उसकी वैल्यू धीरे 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 हम उसको कम कर सकते हैं, एक तरीके से मेंटेन कर सकते हैं हम उस चीज़ को। तो बेहतर होगा कि जितने भी केमिकल फर्टिलाइजर्स को यूज़ कर रहे हैं आज के टाइम में उसको बंद कर दिया जाए और नेचुरल फर्टिलाइजर्स का या नेचुरल मैन्योर का यूज़ किया जाए। थर्ड आता है पब्लिक अवेयरनेस, जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट कंट्रोल मेजर होता है, क्योंकि जब तक लोगों में अवेयरनेस नहीं होगी कि soil Pollution क्या होता है, किसकी वजह से होता है और soil Pollution होने से हमें कितना इफेक्ट हो रहा है, तब तक लोग इसको कंट्रोल करने की ही कोशिश नहीं करेंगे। ऐसा नहीं है कि हम इन चीज़ों को अपने लेवल पे कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन जो चीज़ें हम कर सकते हैं वो भी हम कोशिश ही नहीं करते करने की। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो हम कर सकते हैं किसी भी तरीके का Pollution रोकने के लिए, भले आप वो air Pollution हो, water Pollution हो या soil Pollution हो, आप जो कर सकते हो अपने लेवल पे क्या कर सकते हो, प्लांटेशन। जितने ज़्यादा आप प्लांट लगाएंगे जो Pollution है उतना ज़्यादा कंट्रोल रह सकता है। तो ज़रूरत है कि लोगों में सबसे पहले अवेयरनेस लाई जाए कि जो Pollution है वो किन कारणों की वजह से होता है, उनका इफेक्ट क्या-क्या होता है हमारी लाइफ पे, ठीक है, नेचर पे, और किस तरीके से उनको कंट्रोल किया जा सकता है, ठीक है। फोर्थ आता है recycling and reuse of waste. तो हमारी आदत ये होती है कि जितना भी वेस्ट मटेरियल हमारे घरों से निकलता है वो जाकर के एक पूरे एरिया को कवर कर लेते हैं, ठीक है, एक जगह उसको फैला दिया जाता है। हम क्या कर सकते हैं, उस चीज़ को रिसाइकिल कर सकते हैं या फिर उस चीज़ को रीयूज़ कर सकते हैं। ये चीज़ें हम अपने आप में, अपने घरों में भी ये चीज़ हम कर सकते हैं। ऑल्दो रिसाइकिल एक बहुत बड़ा चीज़ हो जाती है, लेकिन रीयूज चीज़ों को हम अपने लेवल पे कर सकते हैं। इन चीज़ों की वजह से भी जो है soil Pollution को हम काफ़ी हद तक कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। तो soil Pollution जो है किन कारणों की वजह से होता है, हमने देखा industrial activities, modern agriculture practices, mining activities, biological agents, accidental oil spills. Effect के क्या होते हैं, decrease soil fertility on growth of plant, जिसकी वजह से ह्यूमन हेल्थ की भी, ह्यूमन हेल्थ जो है वो भी इफेक्ट होती है। Effect on landscape and air and water Pollution भी होता है। Effect on ecosystem. Control की अगर हम बात करें कैसे कंट्रोल कर सकते हैं हम, प्रिवेंशन ऑफ सॉइल इरोजन, ठीक है, सॉइल इरोजन को सबसे पहले रोकना होगा, ज़्यादा से ज़्यादा प्लांटेशन करनी होगी, production and use of natural fertiliser यानी कि नेचुरल मैन्योर जो होती है, जो घरों में जो खाद हम तैयार कर सकते हैं, बना सकते हैं, उसका यूज करना चाहिए। पब्लिक अवेयरनेस, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में अवेयरनेस फैलानी चाहिए कि Pollution क्या होता है, किस तरीके से उसको कंट्रोल करने की ज़रूरत है।
क्योंकि अगर नेचर ही खतरे में है तो ह्यूमन लाइफ या एनिमल लाइफ या अगर लाइफ की हम बात करें तो लाइफ जो है ज़्यादा दिन नहीं रहने वाली। तो बेहतर होगा कि हम अपनी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है नेचर के लिए, इन्वायरमेंट के लिए, उसको समझें, उन पे काम करने की कोशिश करें, ठीक है। तो ये कंट्रोल मेजर हमने पढ़े, कोज हमने पढ़े, इफेक्ट्स हमने पढ़े। तो ये था सोर्स ऑफ life science zoology. इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं इंडस्ट्रियल Pollution के बारे में। लास्ट वीडियोस में हमने पढ़ा था water Pollution, soil Pollution, air Pollution and noise Pollution के बारे में। तो जितने भी Pollution हमने पढ़े थे उसमें हमने देखा था कि अगर हम कॉजेज़ की बात करें तो इंडस्ट्री जो होती है वो मेन कॉज होता है किसी भी Pollution की अगर हम बात करें, भले वो water Pollution हो, air Pollution हो, soil Pollution हो, noise Pollution हो, ठीक है। तो जितने भी Pollution हमने पढ़े थे, इंडस्ट्री जो था उसमें मेन रीज़न था Pollution कोज करने के लिए, ठीक है। नो डाउट इंडस्ट्रीज ने जो है बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट किया है हमारी कंट्री के अंदर, इवन पूरे वर्ल्ड में, लेकिन इंडस्ट्रीज जो होती है वो मेन रीज़न होता है किसी भी Pollution को कोज करने के लिए, ठीक है। जैसे हमने air Pollution में पढ़ा था कि जो इंडस्ट्रीज जो होती हैं उनसे बहुत, आ, जितना भी स्मोक निकलता है, ठीक है, वो डायरेक्टली मिक्स हो जाता है एयर के साथ में, और वो एयर की क्वालिटी को डेफिनेटली ख़राब तो करता ही है, साथ ही साथ जो एयर हम इनहेल करते हैं वो भी बैड क्वालिटी की होती है, जिसकी वजह से हमारे अंदर बहुत सारे रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स हो जाते हैं। वाटर की हमने बात करी थी कि जो इंडस्ट्रीज़ होती हैं उनसे जितना भी केमिकल निकलता है, जितना भी वेस्ट निकलता है, वो डायरेक्टली डंप कर दिया जाता है वाटर बॉडीज़ के अंदर, रिवर और पॉन्ड्स के अंदर, जिसकी वजह से पानी जो है ख़राब तो होता ही है, साथ ही साथ इनडायरेक्टली तरीके से अगर वो हमारे घरों तक पहुंचता है तो हमारी हेल्थ को भी वो नुकसान पहुंचाएगा, ठीक है। और साथ ही साथ एक्वेटिक लाइफ जो है, प्लांट्स हो गए या फिर एनिमल हो गए, उनके लिए भी खतरनाक होता है। soil Pollution में हमने पढ़ा था कि जो भी वेस्ट निकलता है इंडस्ट्री से, अगर वो सॉइल में मिक्स हो जाए जितने भी केमिकल है, तो उसकी फर्टिलिटी को भी वो ख़राब कर देंगे, तो इन फ्यूचर उसमें किसी भी तरीके की कोई वेजिटेशन या प्लांट्स ग्रो नहीं कर पाएंगे, ठीक है। noise Pollution की बात करें तो इंडस्ट्री जो होती है वो noise Pollution भी कोज करती है। तो ये सब हमने डिस्कस किया था कि इंडस्ट्री, अ, जो है वो मेन रीज़न होता है किसी भी तरीके की Pollution की अगर बात करें। साथ में आप इसमें थर्मल Pollution को भी नोट डाउन कर सकते हो, थर्मल Pollution के लिए भी रिस्पॉन्सिबल होती है इंडस्ट्रीज, ठीक है। तो इंडस्ट्रियल Pollution में बेसिकली चार तरीके के Pollution हम पढ़ने वाले हैं, air Pollution, water Pollution, soil Pollution and noise Pollution. Although इन pollutions को हमने डिटेल में पिछले वीडियोस में डिस्कस कर लिया है, लेकिन जानकारी के लिए आप ये बोल सकते हो कि चारों ही तरीके के लिए, चारों ही तरीके के Pollution के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है industries. Industries are responsible for four type of pollutions, air Pollution, water, soil and noise Pollution. Thermal Pollution भी आप इसमें इंक्लूड कर सकते हो। थर्मल Pollution क्या होता है अभी हम थोड़ी देर में पढ़ने वाले हैं।
अगर हम बात करें स्मोक की, केमिकल एंड पेपर इंडस्ट्री से जितना भी स्मोक निकलता है वो किसमें मिक्स हो जाएगा, एयर के साथ में मिक्स हो जाएगा, और वही एयर अगर हम इनहेल करते हैं तो हमारी हेल्थ को ये बहुत ज़्यादा इफेक्ट करेगा। Toxic gases leak can be very hazardous with long term effect. Example के तौर पे आप लिख सकते हो भोपाल गैस ट्रेजेडी। तो जब भी इंडस्ट्रीज़ होती हैं उनमें अगर कोई गैस लीक हो रही है तो इनिशियल स्टेज में हम उसे इग्नोर करते हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म में क्या होता है वो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक रूप ले लेती है। जैसे कि आपने नाम सुना होगा भोपाल गैस ट्रेजेडी के बारे में, तो उसमें यही चीज़ हुई थी, ठीक है, बहुत सारी लाइफ को इसने इफेक्ट किया था। Water pollution is caused by organic and inorganic industrial waste and deflect discharge into rivers. <coughs> Sorry, water pollution भी हमने पढ़ा था कि जो water Pollution है किस तरीके से होता है, ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक इंडस्ट्रियल वेस्ट की वजह से होता है। जो भी वेस्ट जो होता है इंडस्ट्री से निकलने वाला, अगर वो डंप कर दिया जाता है रिवर्स में या किसी भी वाटर बॉडी में, तो पूरे वाटर को क्या कर देगी, कंटामिनेट कर देगी, ख़राब कर देगी, ठीक है, उसकी क्वालिटी को एकदम ख़राब कर देगी। इनडायरेक्टली या डायरेक्टली वो हम तक पहुंचेगा तो डेफिनेटली वो हमारी हेल्थ के लिए भी बहुत बड़ा, आ, हमारी हेल्थ को भी बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाने वाला है। ओके, नेक्स्ट है paper, pulp, chemical, textile, dyeing, petroleum refineries and let out, uh, dyes, detergent, acid, salt, heavy metal like lead and mercury, pesticide, fertilizers, plastic, rubber etcetera into water bodies. अब ये जितना भी वेस्ट है जो कि ज़्यादातर कहाँ से निकलेगा, इंडस्ट्री से निकलेगा, पेपर वेस्ट हो गया, ठीक है, केमिकल, डाई, पेट्रोलियम रेफिनरीज, तो आप ये समझ सकते हो कि किस तरीके से एयर और वाटर या फिर सॉइल तीनों को ही इफेक्ट करने वाला है, ठीक है। पेपर वेस्ट हो गया आपका, केमिकल हो गया, ये सॉइल और वाटर ए, अ, दोनों को इफेक्ट करेगा, ठीक है। स्मोक जो भी निकलता है इंडस्ट्रीज से वो एयर की क्वालिटी को डेफिनेटली ख़राब करने वाला है। लेड और मरकरी कितने ज़्यादा खतरनाक होती है हमें पता ही है, इनका स्मॉल क्वांटिटी भी जो है बहुत ज़्यादा खतरनाक होता है। हम र-, अगर हम लॉन्ग टर्म तक ऐसे वाटर का इस्तेमाल कर रहे हैं जिसमें कुछ क्वांटिटी लेड और मरकरी का प्रेजेंट है, तो वो हमारे हेल्थ के लिए जो है बहुत ज़्यादा खतरनाक हो सकता है, इवन डेथ भी हो सकती है, ठीक है। तो आ, अक्सर ऐसा बोला जाता है कि अपने घरों में जो है वाटर प्यूरिफाइज, प्यूरीफायर का इस्तेमाल करिए, लेकिन हर किसी के लिए वो भी पॉसिबल है नहीं, ठीक है। पॉसिबल क्या चीज़ है कि इंडस्ट्रीज़ अपने लेवल पे ये चीज़ करे कि जो भी वेस्ट वो, आ, कहीं बाहर डाल रही है तो या तो उसे प्रॉपर ट्रीटमेंट के साथ में डाले, ठीक है, जितना भी उसमें टॉक्सिक मटेरियल है सबसे पहले उसको पूरी तरीके से ख़त्म कर दिया जाए, अगर जितना पॉसिबल हो सकता है एटलीस्ट उसको मिनिमाइज़ कर दिया जाए, ठीक है। तो ये इंडस्ट्रीज़ कर सकती हैं, ठीक है। अपने लेवल पे शायद हम अपने आप का बचाव कर सकते हैं, लेकिन वो हंड्रेड परसेंट पॉसिबल नहीं है। पॉसिबल जो चीज़ है कि इंडस्ट्री अपने लेवल पे अपने सोल पे रिस्पॉन्सिबिलिटी ले कि वो जितना भी वेस्ट मटेरियल पैदा कर रही है या तो उसे अच्छे तरीके से ट्रीट करे या अच्छे तरीके से उसका मैनेजमेंट हो कि यहाँ पे इस चीज़ को डालना है या इस तरीके से इसको ट्रीटमेंट देना है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं फ्लाई ऐश, यानी कि चिमनियों से निकलने वाला धुआं। इंडस्ट्री जो होती है उससे बहुत ज़्यादा स्मोक निकलता है, वो एयर और वाटर की क्वालिटी, एयर और वाटर दोनों की ही क्वालिटी को ख़राब करता है। Phosphogypsum, iron and steel slag are the major solid waste. ये कुछ सॉलिड वेस्ट है जो कि water Pollution और air Pollution दोनों ही कोज करेंगे। अब हम बात करते हैं थर्मल Pollution क्या होता है, ठीक है। तो थर्मल Pollution नाम से आप समझ सकते हो, थर्मल यानी टेम्परेचर, टेम्परेचर से कुछ रिलेटेड है। थर्मल Pollution क्या होता है? Thermal pollution of water occur when hot water from factories and thermal plant is drained into river and pond before cooling. अब क्या होता है, जैसे कि पावर प्लांट जो भी होते हैं, ठीक है, थर्मल प्लांट होते हैं, उनमें क्या होता है, बहुत ज़्यादा गर्म पानी जो पैदा होता है, जो यहाँ पे यूज़ होता है, ठीक है, अगर कोई वाटर बच जाता है तो उसको डायरेक्टली जो है वाटर बॉडीज़ के साथ में मिक्स कर देते हैं बिना उसको कूल किए, जैसे कि रिवर के साथ में मिक्स कर दिया या पॉन्ड के साथ में मिक्स कर दिया, ठीक है। अब क्या होता है, जितनी भी एक्वेटिक लाइफ है, प्लांट की आप बात करिए, आप एक्वेटिक एनिमल्स की बात करिए, तो वो वाटर जो है उनको डेफिनेटली इफेक्ट करेगा, ठीक है। उनकी डेथ भी हो जाती है, इसकी वजह से बहुत डेथ भी होती है एक्वेटिक एनिमल्स की, क्योंकि वहाँ का टेम्परेचर पहले नॉर्मल था, एक साथ में क्या हो गया, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई हो गया, ठीक है, इसकी वजह से उनकी लाइफ डेफिनेटली इफेक्ट होने वाली है। तो थर्मल Pollution कब होता है, जब इंडस्ट्रीज से निकलने वाला वो गर्म पानी डायरेक्टली जो है कूल वाटर यानी कि जो रिवर वाटर होता है या पॉन्ड वाटर होता है उसके साथ में मिक्स कर दिया जाता है बिना उसको कूल किए, ठीक है। जो हॉट वाटर है डायरेक्टली उसको मिक्स कर दिया जाता है रिवर और पॉन्ड के साथ में, उसे हम थर्मल Pollution कहते हैं। Waste from nuclear power plant, nuclear and weapon production facilities causes cancer, birth defaults and miscarriage, ठीक है। तो इसकी वजह से क्या होता है, कैंसर भी होते हैं। ये जो वेस्ट, न्यूक्लियर वेस्ट जो निकलता है, न्यूक्लियर पावर प्लांट से जो भी वेस्ट निकलते हैं, इनकी वजह से कैंसर भी कॉज होता है, मिसकैरेजेस भी होते हैं, ठीक है। तो ये आप नोट कर सकते हो। नेक्स्ट हम पढ़ने वाले हैं the rain water percolate to the soil carrying the pollutants to the ground and the ground water also get contaminated. अब इससे हम क्या समझते हैं, फॉर एग्जांपल ये सॉइल है जो कि यहाँ पोल्यूटेंट्स पार्टिकल यहाँ पे प्रेजेंट है, जैसे ही रेन होती है ये जो पोल्यूटेंट पार्टिकल है ये मिक्स हो जाते हैं वाटर के साथ में और डीप ग्राउंड में चले जाते हैं। ये ग्राउंड वाटर को भी क्या करेंगे, इफेक्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या कहना चाहते हैं कि जो सॉइल है, अगर soil Pollution हो रखा है तो वाटर को, को भी पोल्यूट करेगी, water Pollution भी कॉज करेगी। अगर water Pollution हो रखा है तो सॉइल की क्वालिटी को भी इफेक्ट करेगा। यानी कि जो soil Pollution है और जो water Pollution है वो रिलेटेड होता है, ठीक है। soil Pollution जो हो रखा है वो वाटर की क्वालिटी को भी इफेक्ट करेगा, अगर water Pollution है तो वो सॉइल की फर्टिलिटी को भी इफेक्ट करेगा। तो इस तरीके से ये रिलेटेड होते हैं soil Pollution और water Pollution. नेक्स्ट हम पढ़ने वाले हैं noise. Pollution. Noise pollution हम किसे कहेंगे?
अबो 80 डेसिबल जब नॉइज़ चला जाता है जो कि हमारे लिए अनबियरेबल होगा, हमारे लिए अनवांटेड होगा, हम उसे noise. Pollution कहेंगे, ठीक है। Noise pollution not only result irritation, ये इरिटेशन तो करता ही है, एंगर के लिए भी रिस्पॉन्सिबल होता है, ऑल्सो कॉजेज हियरिंग इम्पेयरमेंट, कभी-कभी डेफनेस के लिए भी रिस्पॉन्सिबल होता है Noise. Pollution, डेफनेस भी ये कॉज कर सकता है। Increases heart rate and blood pressure, अब जो Noise. Pollution है उसकी वजह से क्या होगा, हार्ट रेट इंक्रीज हो जाएगी, ठीक है, और ब्लड प्रेशर भी इंक्रीज हो जाएगा, यानी कि बहुत सारे डिजीज के लिए भी रिस्पॉन्सिबल होता है noise pollution. Increases stress, stress को भी जो है बढ़ाता है Noise. Pollution. तो ये कुछ, आ, इफेक्ट होते हैं Noise. Pollution जो कॉज करता है ह्यूमन लाइफ पे। Industrial and construction activities, factories, equipment, generators also make a lot of noise. अब जो इंडस्ट्रीज होती है, अगर उसमें किसी भी तरीके का कोई कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा है, ठीक है, तो उसकी वजह से जो भी साउंड पैदा होता है, जो भी नॉइस होता है, हम उसे Noise. Pollution बोलेंगे। और इक्विपमेंट, जो भी इंस्ट्रूमेंट या इक्विपमेंट यहाँ जहाँ पे यूज़ होते हैं, जैसे कि जनरेटर वगैरह, उनकी वजह से भी बहुत ज़्यादा नॉइस वहाँ पे क्रिएट होती है, जिसे हम Noise. Pollution बोलेंगे। अगर आप उसके, अ, रेगुलर कांटेक्ट में आते हो तो लॉन्ग टर्म तक क्या होता है, अगर आप सेम चीज़ से गो थ्रू हो रहे हो, it means आने वाले टाइम में वो आपको बहुत तरीके से इफेक्ट करने वाला है। आपके, अ, टेम्पर को वो इफेक्ट करेगा, आपकी हेल्थ में जैसे कि हार्ट रेट को बढ़ा सकता है, ब्लड प्रेशर जो है वो इंक्रीज़ हो सकता है, ये कुछ चीज़ें फेस करनी पड़ सकती हैं। तो ये हमने देखा कि किस तरीके से जो इंडस्ट्रीज़ हैं वो अलग-अलग Pollution जो है वो कोज करती है। हमने water Pollution, air Pollution, noise Pollution, thermal Pollution, soil Pollution के बारे में देखा कि इन सब के लिए एक बहुत बड़ी वजह होती है इंडस्ट्रीज़, ठीक है। इंडस्ट्रीज़ जो होती हैं बहुत लार्ज स्केल में सारे के Pollution, जितने भी Pollution हमें पड़े हैं इनके लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। तो किस तरीके से इन सब चीज़ों को कंट्रोल किया जा सकता है, तो यहाँ पे कुछ मन-, अ, कंट्रोल मेजर्स हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आता है प्लांटेशन, ये हमने बहुत बार डिस्कस किया है, ठीक है। जिस तरीके से इंडस्ट्री जो होते हैं सारे Pollution के लिए रिस्पॉन्सिबल है, उसी तरीके से सारे ही Pollution का सॉल्यूशन होता है प्लांटेशन। आप जितने ज़्यादा पेड़ लगाएँगे उतना ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है, होता है इन्वायरमेंट के लिए। अगर आप water Pollution की बात करें, soil Pollution की बात करें, ठीक है, जितने भी Pollution आप ले लीजिए, प्लांटेशन जो होते हैं वो सबके लिए सॉल्यूशन एक आप बोल सकते हैं। जितने पेड़ लगाएँगे एयर जो है उतनी फ्रेश होगी, उतनी ज़्यादा, अ, प्योरीफाइड एयर होगी, ठीक है, वाटर उतना ज़्यादा अच्छा होगा, सॉइल तो डेफिनेटली उसकी, अ, जो फर्टिलिटी है वो इंक्रीज़ होगी ही। तो इस तरीके से हम इन्वायरमेंट को अगर हम एक तरीके से साफ़ करना चाहते हैं, उसमें जितना भी Pollution है उसको ख़त्म करना चाहते हैं, तो plantation is the only solution, ठीक है। तो जितने ज़्यादा पेड़ लगाएँगे उतना ज़्यादा अच्छा होगा।
सेकंड आता है सिलेक्शन ऑफ इंडस्ट्री साइट, यानी कि जो इंडस्ट्री है वो किस जगह पे बनी हुई है। बेटर होगा कि जितना भी क्राउड है या मेन सिटी है उससे बहुत दूरी के बाद जो है इंडस्ट्री को सेटल किया जाए, वहाँ पे इंडस्ट्रीज़ को बनाया जाए। इससे क्या होगा कि जो पॉपुलेशन है उस पर कम से कम इफेक्ट पड़ेगा इंडस्ट्रीज़ का, जो भी स्मोक वहाँ से निकलता है, जो भी वेस्ट वो निकलता है वहाँ से, तो बेटर होगा कि जो क्राउड है, पॉपुलेशन है वो उससे उतना ज़्यादा दूरी पे हो, ठीक है। थर्ड आता है ट्रीटमेंट ऑफ इंडस्ट्रियल वेस्ट। जितना भी जो इंडस्ट्रीज़ वेस्ट पैदा करती है, केमिकल वेस्ट हो गया, जो भी स्मोक हो गया, बेटर होगा कि उसको ट्रीटमेंट के बाद में कहीं पे डाला जाए, ठीक है, क्योंकि उसमें बहुत सारे केमिकल होते हैं, बहुत सारे टॉक्सिक्स वहाँ पे प्रेजेंट होते हैं जो कि डायरेक्टली क्या है मैन लाइफ को इफेक्ट करेंगे। तो ये इंडस्ट्रीज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जितना भी वो वेस्ट पैदा कर रही हैं वो उसको अच्छी तरीके से ट्रीटमेंट के बाद में कहीं पे डालें या उसको अच्छे तरीके से मैनेजमेंट उसको दें। फोर्थ आता है स्ट्रिंजेंट गवर्नमेंट एक्शन, यानी कि गवर्नमेंट को इस पर बहुत स्ट्रिक्ट एक्शन लेने की ज़रूरत है कि किस तरीके से वो इस चीज़ को रोके। इंडस्ट्रीज़ को एक प्रॉपर से आ, हम बोल सकते हैं कि उनके लिए भी कुछ रिस्ट्रिक्शंस होनी चाहिए कि वो कहाँ पे जो है उनका इंडस्ट्री का जगह होना चाहिए, कितना वो वेस्ट पैदा करे, अगर वो कर रहे हैं तो उसको किस तरीके से ट्रीटमेंट के बाद वो कहीं पे डालें, ठीक है। अगर इस तरह की रूल एंड रेगुलेशन को इंडस्ट्रीज नहीं मान रही है तो उसी उसको भी एक्शन लेने की ज़रूरत है कि गवर्नमेंट उसको तुरंत उस इंडस्ट्रीज को बंद करवा दे, ठीक है। तो ये गवर्नमेंट कुछ एक्शन ले सकती हैं और इंडस्ट्रीज़ को ज़्यादातर अपने लेवल पे जो है कोशिश करनी चाहिए कि वो कम से कम इस चीज़ को आ, करे कि मतलब Pollution अगर वो जितना भी कोज कर रही हैं, जितना भी वेस्ट वो पैदा कर रही है, उसको अच्छे तरीके से ट्रीटमेंट देने के बाद वो कहीं पे डाले या फिर उसका अच्छे तरीके से मैनेजमेंट करना उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अपने लेवल पे हम क्या कर सकते हैं, प्लांटेशन कर सकते हैं। जितना ज़्यादा आप पेड़ लगाएंगे उतना ज़्यादा अच्छा होगा हमारे इन्वायरमेंट के लिए। तो इस वीडियो में हमने पढ़ा ऑफ life science zoology. आज का हमारा टॉपिक है ग्रीन हाउस इफेक्ट। आपने अक्सर इसके बारे में सुना होगा, पढ़ा होगा। ग्रीन हाउस गैसेस क्या होती हैं, ग्रीन हाउस इफेक्ट किस तरीके से होता है, ये आज का हमारा टॉपिक है जिसको हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं ग्रीन हाउस इफेक्ट एक्चुअली में क्या होता है। It is a natural process that warm the earth surface when the sun's energy reaches the earth atmosphere. Some of it is reflected back to the space and rest is absorbed and re-reflected by greenhouse gases. ठीक है, अब ये ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या है, ठीक है, तो हम सबसे पहले हम देखेंगे ग्रीन हाउस गैसेस क्या होती हैं, वो देख लीजिए। Water vapour, carbon dioxide, nitrous oxide, CFC यानी कि chlorofluorocarbon, methane, ozone, artificial chemicals, ये कुछ होते हैं जिसकी वजह से ग्रीन हाउस इफेक्ट होता है, ठीक है। फंक्शन क्या होता है ग्रीन हाउस गैसेस का, ये जो अर्थ का टेम्परेचर है उसको वार्म रखने का काम होता है ग्रीन हाउस गैसेस का, ठीक है। तो अगर ये गैसेस नहीं होंगी तब क्या होगा, इसकी वजह से ये होगा कि जो अर्थ है उसका टेम्परेचर माइनस एटीन, माइनस ट्वेंटी तक चला जाएगा अगर ग्रीन हाउस गैसेस नहीं होंगी।
ठीक है, अब आप सोच सकते हो अगर माइनस एटीन माइनस ट्वेंटी तक टेम्परेचर होगा अर्थ का तो क्या कोई वेजिटेशन ग्रो कर पाएगी? ठीक है, लाइफ पॉसिबल नहीं हो पाएगी, बड़ी मुश्किल हो जाएगी। तो एक तरीके से जो ग्रीन हाउस गैसेस है बहुत इंपॉर्टेंट भी है। ठीक है, एक्चुअल में फंक्शन क्या करते हैं ग्रीन हाउस गैसेस की, जो अर्थ से जो रेडिएशन आती है, ठीक है, वापस से जो रिफ्लेक्ट हो जाती है उनको ट्रैप्ड कर लेती है, जिससे जो अर्थ है उसका सरफेस वार्म रहता है। इनकी एब्सेंस में टेम्परेचर बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा, तो ये इंपॉर्टेंट भी होती है। लेकिन ग्रीन हाउस इफेक्ट हम क्या कहते हैं, ग्रीन हाउस इफेक्ट में क्या होता है, इनका जो अमाउंट होता है अर्थ के सरफेस पे बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा। अब ऑफकोर्स इनका अमाउंट इंक्रीज हो जाएगा, it means ये हीट भी एब्जॉर्ब ज़्यादा करेंगे, ज़्यादा एब्जॉर्ब करेंगे, it means क्या होगा, अर्थ का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा, जिसको हम ग्लोबल वार्मिंग भी कहते हैं। ठीक है, तो एक्सेस हो जाएगा, it means क्या, हीट का हीट जो है ज़्यादा बढ़ जाएगी अर्थ के सरफेस पे, इसी को हम बोलते हैं ग्रीन हाउस इफेक्ट। ठीक है, तो इसमें क्या होता है, जो ग्रीन हाउस इफेक्ट एक तरीके का नेचुरल फिनोमेना होता है। हंड्रेड परसेंट जो रेडिएशन होती है वो एब्जॉर्ब नहीं होती है, थर्टी परसेंट जो है एटमॉस्फेयर रिफ्लेक्ट कर देता है, बाकी की जो एनर्जी है या बाकी की जो रेडिएशन है उसको एब्जॉर्ब किया जाता है। ठीक है, तो आ, ये होते हैं ग्रीन हाउस गैसेस। अब हम पढ़ते हैं डायग्राम से कि ग्रीन हाउस इफेक्ट एक्चुअली में क्या है, जिसको हम दो तरीके से पढ़ेंगे। ये है नेचुरल ग्रीन हाउस इफेक्ट और ये है human enhanced green house effect. अब नेचुरल ग्रीन हाउस इफेक्ट में क्या होता है, ये सन है, सन से रेडिएशन आई, ठीक है, तो रेडिएशन जो है होती है वापस से इमिट भी हो जाएगी, लेकिन ये जो ग्रीन हाउस गैसेस होती हैं ये वापस से रिफ्लेक्ट कर देती हैं हीट को अर्थ के सरफेस पे। ठीक है, तो री रेडिएटेड हीट यानी कि अर्थ के सरफेस पे जो है रेडिएशन आई और अर्थ ने वापस से इसको रिफ्लेक्ट कर दिया, पर जो ग्रीन हाउस गैसेस थी इनकी प्रेजेंस से क्या होती है कि हीट जो है वापस से अर्थ के सरफेस पे आ जाती है, वापस से ट्रैप ट्रैप्ड हो जाती है, जिसकी वजह से जो टेम्परेचर है वो वार्म रहता है। लेकिन आप देखिए कि जो नेचुरल ग्रीन हाउस इफेक्ट है इसमें जो अमाउंट होगा ये कम होगा, ठीक है, जो ग्रीन हाउस गैसेस है इनका अमाउंट कम होगा या फिर हम बोल सकते हैं मेंटेन होगा। ठीक है, जिससे क्या है कि टेम्परेचर भी मेंटेन रहेगा, वार्म रहेगा। तो लेस इमिट करेंगी, इनका जो अमाउंट है गैसेस का वही कम है, तो लेस इमिट करेगी, लेस लेस री इमिटेड हीट होगी। ठीक है, और ज़्यादातर क्या होगी, एस्केप हो जाएगी, यानी कि अर्थ से सरफेस से बाहर चली जाएगी। तो जितनी ज़रूरत है अर्थ को उतना ही यहाँ पे टेम्परेचर मेंटेन रहेगा, क्योंकि यहाँ पे ग्रीन हाउस जो गैसेस हैं वो भी उनका जो अमाउंट है वो भी मेंटेन है यहाँ पे। ठीक है, तो ये होता है नेचुरल ग्रीन हाउस इफेक्ट में। लेकिन human enhanced green house effect में क्या होता है कि हमारी एक्टिविटीज़ की वजह से क्या होता है, जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड हो गई, नाइट्रस ऑक्साइड हो गई, सीएफसी हो गई, इनका जो अमाउंट है इंक्रीज हो गया, यानी कि जो green house effect green house gases हैं इनका अमाउंट इंक्रीज हो गया हमारी एक्टिविटीज़ की वजह से। हमने Pollutions में भी पढ़ा था कि कितनी सारी गैसेस हैं इनकी वजह से air Pollution हो रहा है, तो वो उनमें से कुछ गैसेस ऐसी होती हैं जो कि ग्रीन हाउस गैसेस हैं। ठीक है, तो अब ये जो ग्रीन हाउस गैसेस का अमाउंट अगर बढ़ गया तो आप सोच सकते हो क्या होगा कि अगर अमाउंट बढ़ गया इट मीन्स ये जो री इमिटेड हीट है ये भी ज़्यादा होगी, मतलब ज़्यादा हीट को ये ट्रैप करेंगी अर्थ के सरफेस पे, जिसकी वजह से क्या होगा, अर्थ का जो सरफेस है, अर्थ का जो टेम्परेचर है वो ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है, यानी कि हीट बढ़ जाएगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है रेडिएशन आई, ठीक है, तो वापस से रिफ्लेक्ट हुई, लेकिन यहाँ पे जो ग्रीन हाउस गैसेस हैं उनका जो प्रेजेंस है वो बहुत ही ज़्यादा है, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होगा कि बहुत ही ज़्यादा जो है रेडिएशन को इमिट री इमिट करेगी, मोर री इमिटेड हीट, ठीक है, जिसकी वजह से टेम्परेचर जो है वो अगेन बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा, जिसी को हम क्या बोलते हैं, ग्लोबल वार्मिंग, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हुआ कि एब्जॉर्ब ज़्यादा कर लिया इन्होंने ग्रीन हाउस गैसेस ने, तो टेम्परेचर इंक्रीज हो गया, और जो रिफ्लेक्ट होंगी वापस से वो क्या होंगी, कम होंगी, यानी कि लेस हीट एस्केप होगी। यहाँ पे क्या होता हो रहा था, मोर हीट एस्केप, यहाँ पे ज़्यादा हीट निकल रही थी, बाहर जा रही थी स्पेस में, और यहाँ पे कम जा रही है क्योंकि वापस से ट्रैप हो गई ग्रीन हाउस गैसेस की वजह से, तो टेम्परेचर यहाँ पे इंक्रीज हो गया और यहाँ पे टेम्परेचर है जो मेंटेन हुआ, ठीक है। तो जो नेचुरल ग्रीन हाउस इफेक्ट है वो इम्पोर्टेंट भी है क्योंकि इससे हमारे अर्थ का जो टेम्परेचर है वो मेंटेन रहेगा। अगर नहीं होंगी ग्रीन हाउस गैसेस तो इसकी वजह से क्या होगा, जो अर्थ का जो हमारा टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा, माइनस तक चला जाएगा, जिसकी वजह से लाइफ पॉसिबल नहीं हो पाएगी। लेकिन अगर इनका अमाउंट इंक्रीज हो गया, बहुत ज़्यादा बढ़ गया, तो भी क्या होगा कि जो एक्सेस ऑफ हीट है वो इंक्रीज हो जाएगी हीट अर्थ के सरफेस पे, जिसको हम ग्लोबल वार्मिंग बोलते हैं। अब जो हमने पढ़ा है कि ये जो आइस है वो पिघल रही है, क्यों पिघल रही है? क्योंकि जो हमारा अर्थ है उसका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो गया, तो सी का लेवल भी बढ़ रहा है। तो ये एक तरीके से ख़तरनाक भी है, जिसकी वजह से बहुत सारी जैसे सुनामी या बाढ़ वगैरह हम बोलते हैं, ये सब भी आते हैं, ठीक है। तो ये एक्चुअल में होता है ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट, ठीक है, जिसमें क्या होता है, टेम्परेचर जो होता है अर्थ का वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है। आपने कभी नोटिस किया होगा, आप कहीं गए भी होंगे जहाँ पे ग्रीन कलर का एक हाउस होता है, जिसमें अगर आप एंटर करो तो आपको एक्सेस ऑफ हीट फील होती है, ठीक है। बाहर का टेम्परेचर अलग होता है, अंदर बहुत टेम्परेचर इंक्रीज होता है, ठीक है। तो वो इम्पोर्टेंट भी होता है एक तरीके से, वहाँ पे प्लांट्स वगैरह रख, रखे जाते हैं तो उनके लिए वो बेटर है। लेकिन वही एक्चुअली में एक तरीके का एग्जाम्पल है कि वहाँ पे हीट जो है ट्रैप हो जाती है, अंदर तो आ गई लेकिन बाहर नहीं जा पाई, ठीक है। उसी को हम बोलते हैं ग्रीन हाउस इफेक्ट, जिसकी वजह से टेम्परेचर जो है इंक्रीज हो जाता है। तो ये होती हैं ग्रीन हाउस गैसेस जो हमारी एक्टिविटीज़ से बढ़ जाती हैं। फॉर एग्जांपल अगर हम कार्बन डाइऑक्साइड की बात करें तो, तो पोल्यूशन जैसे कि इंडस्ट्रीज़ होती है वहाँ से निकलता है, हाँ, हम भी जो है एक्सहेल करते हैं, ऑल्दो अगर हम उसको कंसिडर ना भी करें तो भी जो हम फ्यूसल फ्यूल्स का जो इस्तेमाल करते हैं, हम फ्यूल वगैरह बर्न करते हैं, कुछ भी हम बर्न करते हैं तो सी ओ टू प्रोड्यूस होती है, ठीक है। सी एफ जो, जो हम ए सी वगैरह यूज़ करते हैं घरों में, हमारे रेफ्रिजरेटर जो यूज़ होते हैं उनसे जो सी एफ सी निकलता है, मीथेन या ओजोन, जो भी गैसेस होती हैं जिनकी वजह से ग्रीन हाउस इफेक्ट होता है।
इनका अमाउंट डे बाय डे बढ़ रहा है क्योंकि पोल्यूशन बढ़ रहा है। तो आज की डेट में जो है ग्रीन हाउस गैसेस जो है सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस करने वाला कंट्री कौन है? चाइना। उसके बाद आता है यूएसए। हमारा इंडिया जो है, इंडिया में फाइव टू सेवन परसेंट जो है इंक्रीज होता है या फाइव टू सेवन परसेंटेज जो है कंट्रीब्यूशन होता है ग्रीन हाउस गैसेस ये पैदा करता है, ठीक है, कार्बन या फिर पैदा करता है, ये हम बोल सकते हैं। तो ये था ग्रीन हाउस इफेक्ट के बारे में। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। एक बार वापस हम रिवाइज कर लेते हैं। सन जो है उसकी रेडिएशन अर्थ पे आई, बहुत ज़्यादा क्या है, रि-, रिफ्लेक्ट हो जाती है, लेकिन ये इनका जो प्रेजेंस होता है ग्रीन हाउस गैसेस का, इनकी वजह से क्या होता है, री इमिट हो जाती है, वापस से जो है अर्थ के सरफेस पे आ जाती है। अगर इनका अमाउंट मेंटेन होगा तो डेफिनेटली जो अर्थ है उसका जो टेम्परेचर वो भी मेंटेन रहेगा, ठीक है। तो टेम्परेचर यहाँ पे मेंटेन हो गया, ज़्यादातर रेडिएशन एस्केप हो गई, बाहर चली गई। लेकिन हमारी एक्टिविटीज़ से क्या होता है कि जो ग्रीन हाउस गैसेस हैं उनका अमाउंट बढ़ जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि ज़्यादातर मतलब ग्रीन हाउस इफेक्ट यहाँ पे उनका प्रेजेंस ज़्यादा होगा। इट मीन्स ये एब्जॉर्ब वापस से कर लेंगे हीट को, ठीक है, ठीक है, मोर री इमिटेड हीट हो जाएगी और जो एस्केप होगी वो कम होगी, लेस हीट एस्केप, जिसकी वजह से क्या होगा, जो अर्थ है उसका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। इसी को हम बोलते हैं ग्रीन हाउस इफेक्ट, और ग्रीन हाउस इफेक्ट की वजह से एक ग्लोबल वार्मिंग कोज होता है, ठीक है। तो आई होप आपको ये वीडियो, अ, समझ में आया होगा, आपको जो ग्रीन हाउस इफेक्ट ये टॉपिक क्लियर हुआ होगा। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much. Hey everyone, welcome back to another video of life science zoology. इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं फॉसिल फ्यूल्स के बारे में। फॉसिल फ्यूल्स क्या होते हैं, किस तरीके से यूजफुल होते हैं और किस तरीके से फॉर्म होते हैं, वो सब हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या होते हैं फॉसिल फ्यूल वो हम पढ़ेंगे। These are the fuel formed from remains of dead plant and animal under the earth crust due to excessive pressure and temperature for millions of years. ठीक है, अब जो अर्थ है आपको पता है, अर्थ जो है हमारे उसमें तीन लेयर होती हैं, क्रस्ट, मेंटल और कोर। ठीक है, तो हम यहाँ पे क्रस्ट की बात कर रहे हैं, जो, अ, अपर लेयर होती है अर्थ की, उसकी हम बात कर रहे हैं। तो क्या होता है, फॉसिल फ्यूल किस तरीके से बनते हैं वो हम देखने वाले हैं कि, अ, क्या होता है कि जो प्लांट और जो एनिमल होते हैं वो दब जाते हैं, अर्थ की जो क्रस्ट लेयर होती है उस पर दब जाते हैं। अब आपको पता है कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रेशर अवेलेबल होता है और बहुत ज़्यादा टेम्परेचर हाई वहाँ पे होता है, तो क्या होता है उसी से बनते हैं फॉसिल फ्यूल। ठीक है, और ये जो, अ, प्रोसेस होता है फॉसिल फ्यूल बनने का, इसमें बहुत ही ज़्यादा टाइम लगता है, यानी कि लाखों करोड़ों साल के बाद में जो है फॉसिल फ्यूल में कन्वर्ट होता है। अब जो है फॉसिल फ्यूल, अ, को की तीन फॉर्म हम बोल सकते हैं, coal, petroleum and natural gases. या तो वो कोल में कन्वर्ट हो जाएंगे, या पेट्रोलियम में, या फिर नेचुरल गैस में वो कन्वर्ट हो जाएंगे। ठीक है, अब आपने पढ़ा ही होगा पेट्रोलियम जो है यानी कि पेट्रोल, डीजल, केरोसिन, एलपीजी, ठीक है, ये इसकी फॉर्म होती हैं या इनमें कन्वर्ट हो जाएंगे। अब आपको ये भी पता होगा कि ये जो पेट्रोलियम है या फिर कोल है या नेचुरल गैसेस है, हम इनका इस्तेमाल भी करते हैं, इन्हें से हमें एनर्जी भी मिलती है। ठीक है, तो फॉसिल फ्यूल अल्टीमेटली क्या है, एक तरीके का सोर्स होता है एनर्जी के लिए। ठीक है, ओके, तो अगर हम बात कर रहे हैं अल्टीमेट सोर्स ऑफ एनर्जी, ठीक है, तो वो होता है सन। किस तरीके से? जैसे कि अगर हम प्लांट की बात करें, हम एनिमल की बात करें, प्लांट जो है वो फोटोसिंथेसिस करते हैं, किसकी हेल्प से? सनलाइट की हेल्प से। सनलाइट ऑफकोर्स सन से ही मिलेगी। तो जो प्लांट है वो सन पे डिपेंड करते हैं, यानी कि अपनी जो एनर्जी है वो सन से लेते हैं। जो हर्बीवोरस है वो किस पे डिपेंड करते हैं? प्लांट यानी कि वेजिटेशन पे डिपेंड करते हैं। तो इनडायरेक्टली वो भी किस पे डिपेंड कर रहे हैं? सन पे ही डिपेंड कर रहे हैं, ठीक है। हम ह्यूमन बींग्स की अगर हम बात करें तो हम भी क्या है, डिपेंड करते हैं वेजिटेशन प्लांट्स पे हम डिपेंड करते हैं, और जो प्लांट है वो फोटोसिंथेसिस करते हैं सन की हेल्प से। तो इनडायरेक्टली हम भी जो डिपेंड करते हैं किस पे डिपेंड कर रहे हैं? सन पे डिपेंड करते हैं, सनलाइट पे डिपेंड करते हैं, ठीक है। सोलर एनर्जी पे हम लोग डिपेंड करते हैं। तो इसीलिए जो सन है उसको क्या बोला गया है? अल्टीमेट सोर्स ऑफ एनर्जी, ठीक है, क्योंकि जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं वो, अ, आफ्टर ऑल किस पे डिपेंड करते हैं? सन पे डिपेंड करते हैं। अब जो प्लांट है वो भी अपनी एनर्जी सन से लेते हैं, एनिमल भी अपनी एनर्जी सन से लेते हैं। और अभी हमने पढ़ा है कि जो एनिमल होते हैं और जो प्लांट होते हैं उन्हीं से फॉसिल फ्यूल बनते हैं जब वो अर्थ क्रस्ट में दब के रह जाते हैं, ठीक है। तो इट मीन्स फॉसिल फ्यूल के अंदर जो एनर्जी है वो भी कैसी एनर्जी है? सन से ली हुई एनर्जी ही है, ठीक है। इसीलिए हम क्या बोलते हैं सन को अल्टीमेट सोर्स ऑफ एनर्जी, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है most commonly and widely used source of energy. अब जो फॉसिल फ्यूल होता है बहुत ही कॉमन तरीके से हम इसको यूज़ करते हैं, हर घर में इसका इस्तेमाल होता है, बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रीज़ को आप देख लीजिए वहाँ पे इसका इस्तेमाल होता है, हर, ठीक है, हमारे घरों में भी हम डेली यूज़ में इसका इस्तेमाल करते हैं। और आज के टाइम में तो इसका जो यूज़ है बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। पुराने टाइम में क्या होता था कि लोगों की जो लाइफ थी वो स्लो थी, ठीक है, क्योंकि डेवलपमेंट इतना ज़्यादा नहीं था, ठीक है। एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल अगर वो करते थे तो या तो बाई फुट करते थे या किसी और मीडियम से करते थे। लेकिन आज के टाइम में आप देख सकते हो थोड़ी सी दूरी तय करने के लिए भी हमें किसी व्हीकल का, अ, ज़रूरत पड़ जाती है, ठीक है। अब आपको ये भी पता है कि व्हीकल जो है वो बिना पेट्रोल डीजल के तो चलेगा नहीं। इसका मतलब हर दिन जो है पेट्रोल और डीजल का हम बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं। नुकसान यहाँ पे ये है कि, अ, जब भी ये चीज़ें बर्न होती हैं डेफिनेटली एनर्जी तो वहाँ से मिलती है, लेकिन ये पॉल्यूशन भी कोज करती हैं। वो किस तरीके से वो भी हम डिस्कस करेंगे। लेकिन, अ, मेन चीज़ यहाँ पे ये पढ़ने वाली है कि इनका इस्तेमाल जो है आज के टाइम में बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। इसके पीछे ये रीज़न क्या है, एक तो डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा हो गया है, इंडस्ट्रियलाइजेशन की अगर हम बात करें तो इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा जो है कोल और पेट्रोल का इस्तेमाल वहाँ पे होता है, ठीक है। जितने भी फॉसिल फ्यूल्स हम पढ़ रहे हैं सबका इस्तेमाल वहाँ पे होता है। अर्बनाइजेशन हो रहा है, यानी कि शहरीकरण जिस तरीके से हो रहा है और लोग जिस तरीके से आगे बढ़ रहे हैं, लाइफस्टाइल जैसे चेंज हो रही है, ठीक है, टाइम कम है काम ज़्यादा है, तो उस चीज़ की पूर्ति करने के लिए ये चीज़ें हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गई है। तो हम ऐसा नहीं कर सकते हम इनका इस्तेमाल करना बंद कर दें, क्योंकि हम टोटली इन पे डिपेंड करने लगे हैं, ठीक है। तो या तो इनका कुछ अल्टरनेटिव सोर्स हम निकालें या फिर इन, इनका इस्तेमाल जो है वो मिनिमाइज़ करें, ऐसा कुछ जो है इसका सोल्यूशन निकालना होगा। नेक्स्ट पॉइंट है कि factor for industrialisation and urbanisation, जो अभी हमने डिस्कस किया।
ठीक है। Non renewable so must be use carefully. अब जो ये जो हम पढ़ रहे हैं पेट्रोल कोल, ये क्या होते हैं, नॉन रिन्यूएबल होते हैं। कहने का मतलब ये जो है बहुत टाइम के बाद बनेंगे, इनको ऐसे नहीं है कि दो दिन में ये तैयार हो जाते हैं, इनको लाखों करोड़ों साल लगते हैं बनने के लिए। तो ये हमारे पास में लिमिटेड अमाउंट में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो इनका इस्तेमाल जो है हमें बहुत ही केयरफुल तरीके से करना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट आता है डिसएडवांटेज। अब जब भी ये कोल या पेट्रोल या कुछ भी बर्न होता है तो क्या होगा, air Pollution भी होगा, water Pollution भी होगा और soil Pollution भी होगा। वो किस तरीके से, जब भी, अ, कोल बर्न होगा या पेट्रोल बर्न होगा, वो क्या करते हैं, अ, ये ऑक्साइड फॉर्म कर देते हैं कार्बन का, ठीक है, नाइट्रोजन का और सल्फर का। अब जो ऑक्साइड फॉर्म है क्या करेगी, एटमॉस्फेयर में जा करके एक्युमुलेट हो जाएगी, ठीक है, एनवायरनमेंट में इस तरीके से घूमती रहती है। अब जब भी बारिश होगी क्या होगा कि वो जो गैसेस होती हैं वाटर के साथ में मिक्स होकर के अर्थ पे आएगी, ठीक है, यानी कि सॉइल की फर्टिलिटी भी वहाँ पे इफेक्ट होगी, पानी भी इफेक्ट हो गया, एयर तो पहले से इफेक्टेड थी ही। इट मीन्स इसने क्या किया, air pollution, water pollution and soil pollution, तीनों ही पोल्यूशन कोज कर रहे हैं ये, ठीक है। <clears throat> सॉइल की फर्टिलिटी यहाँ पे ख़राब हो गई, इफेक्ट हो गई, इट मीन्स वेजिटेशन उस पर भी जो है इफेक्ट पड़ेगा, तो लाइफ को भी इफेक्ट करेगी। तो एक तरीके से साइकिल यहाँ पे चल रही है, ठीक है। एक चीज़ इफेक्ट हुई, धीरे धीरे क्या हुआ, उसने धीरे धीरे सारी चीज़ों को इफेक्ट करना शुरू कर दिया, ठीक है। तो हम फॉसिल फ्यूल की अगर बात करें तो इसके बहुत सारे डिसएडवांटेज होते हैं, क्योंकि क्या कर रहे हैं, फाइनली हमारी लाइफ को इफेक्ट कर रहे हैं, क्योंकि एयर, वाटर और soil Pollution तीनों ही पोल्यूशन को ये कोज कर रहा है। तो हमें ज़रूरत यह है कि इनका यूज़ या तो मिनिमाइज़ किया जाए या तरीके से किया जाए, ठीक है। हम बंद नहीं कर सकते इनका इस्तेमाल, वो इसलिए क्योंकि हम इन पे टोटली डिपेंड करते हैं आज के टाइम में। हालाँकि अल्टरनेटिव सोर्स हो सकते हैं, लेकिन आज के टाइम में इतना एडवांस नहीं है कि हम इसको पूरी तरीके से स्किप कर दें, ठीक है। और अगर अवेलेबल भी है तो हमारे लिए यानी कि आम जनता के लिए वो अफोर्डेबल नहीं है, ठीक है। अल्टरनेटिव एनर्जी सोर्स डिस्कवर्ड, यानी कि, आ, कुछ ऐसे अल्टरनेटिव एनर्जी सोर्स हम निकालें ताकि इनका जो इस्तेमाल है मिनिमाइज़ कर सकें या इनकी जगह कुछ और तरीके से हम एनर्जी को, आ, बना सकें, ठीक है। पहला आता है हाइड्रो पावर। आपने हाइड्रो पावर प्लांट्स के बारे में सुना होगा। एक्चुअली में क्या होता है, यानी कि हम यहाँ पे हाइड्रो यानी कि पा-, पानी, ठीक है, वाटर, वाटर से हम किस तरीके से एनर्जी बना सकते हैं, ठीक है, वो हम डिस्कस करने वाले हैं। आपने बांध देखे होंगे बड़े-बड़े, जहाँ पे क्या होता है कि रिवर जो है उसका वाटर को रोका जाता है, उसके मतलब लार्ज क्वांटिटी में वहाँ पे वाटर अवेलेबल होता है। अब क्या होता है, जो, अ, डैम होते हैं वहाँ पे एक बहुत ही बड़ा सा, अ, गेट लगा होता है। जब आप उसको खोलते हैं बहुत ही हाई स्पीड से वाटर वहाँ से आता है। अब आप अब देख सकते हो जब बहुत ज़्यादा स्पीड से पानी आता है तो वहाँ पे क्या होता है, एक जनरेटर लगा होता है, ठीक है, एक टरबाइन वहाँ पे लगा होता है, जब वो टरबाइन घूमता है तो जनरेटर एक्टिव हो जाते हैं और फिर वहाँ से क्या होता है, लाइट प्रोड्यूस होती है। तो एक तरीके से हमने क्या किया, पानी से एनर्जी को प्रोड्यूस किया, पानी से क्या किया हमने, लाइट प्रोड्यूस की, ठीक है। आपके घरों में जो लाइट हमें हमारे घरों में जो पहुंचती है वो क्या है, हाइड्रो हाइड्रो पावर प्लांट से बनी हुई एनर्जी ही हमारे घरों तक पहुंच रही है, ठीक है। तो हमने क्या किया, फॉसिल फ्यूल की जगह क्या इस्तेमाल किया हमने, हाइड्रो पावर प्लांट्स, ठीक है। विंड पावर यानी कि यहाँ पे हमने पानी का इस्तेमाल किया था, हम यहाँ पे क्या करेंगे, विंड, पवन चक्की का नाम आपने सुना होगा, ठीक है, उस तरीके से हम एनर्जी बना सकते हैं, मतलब इस्तेमाल कर सकते हैं। लास्ट आता है सोलर एनर्जी, ठीक है। तो आज के टाइम में जो है इस पे काफ़ी ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा है कि सोलर एनर्जी को हम किस तरीके से ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। अभी हमने डिस्कस किया था ये अल्टीमेट सोर्स होता है एनर्जी का, तो इसको जितना आप इस्तेमाल कर सकते हो, जित, जितना तरीके से आप इस्तेमाल कर सकते हो उतना बेटर है। इससे किसी भी तरीके को Pollution नहीं होता। ये तीनों चीज़ें जो हमने अभी डिस्कस की हैं इनमें किसी भी तरीके का कोई Pollution नहीं होता, ठीक है। और बहुत ही हाई क्वांटिटी में आप एनर्जी बना सकते हो और किसी भी तरीके का Pollution नहीं है, इन्वायरमेंट के लिए भी फ्रेंडली होगा, ठीक है। हाँ, तो आ, ये चीज़ें हमने डिस्कस करी, फॉसिल फ्यूल क्या होते हैं, किस तरीके से इस्तेमाल किए जाते हैं और इन इनका ज़्यादा इस्तेमाल करने से क्या-क्या चीज़ें होती हैं, इफेक्ट होती हैं और किस तरीके से हम इनके अल्टरनेटिव एनर्जी सोर्स डिस्कवर कर सकते हैं। Hey everyone, welcome back to another video of life science zoology. इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं मैनेजमेंट ऑफ इन्वायरमेंट के बारे में, साथ ही साथ हम लोग डिस्कस करेंगे रेडियो एक्टिव Pollution के बारे में भी और बायोडाइवर्सिटी के बारे में भी, ठीक है। और ऑल्दो जितने भी Pollution थे हम वन बाय वन सबको स्टडी कर चुके हैं, अब हम रेडियो एक्टिव Pollution के बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो रेडियो एक्टिव Pollution बेसिकली क्या होता है, किस तरीके से होता है और किस तरीके से इफेक्ट करता है लिविंग ऑर्गेनिज्म की लाइफ को, वो हम देखने वाले हैं। Radioactive pollution is defined as the physical pollution of living organism and their environment. Environment क्या है? सिंपली आप बोल सकते हो सराउंडिंग, या आप बोल सकते हो कि जो भी केमिकल फैक्टर है, फिजिकल फैक्टर है या बायोलॉजिकल फैक्टर है जो कि लिविंग ऑर्गेनिज्म के लाइफ को इफेक्ट कर रहे हैं, वो क्या है, इन्वायरमेंट, ठीक है। As a result of release of radioactive substances, जो भी रेडियो एक्टिव सब्सटेंसेस रिलीज होते हैं उनकी वजह से हो रहा है रेडियो एक्टिव Pollution. अब सवाल आता है कि रेडियो एक्टिव सब्सटेंसेस एक्चुअली में क्या है, किस तरीके से रिलीज होते हैं। तो बेसिकली जो रेडियो एक्टिव Pollution है वो दो तरीके से होता है, नेचुरल एंड आर्टिफिशियल। नेचुरल किस तरीके से होगा, जो सन है, सन से जो रेडिएशन आ रही है, बेसिकली तीन टाइप की रेडिएशन आती है, यूवी रेडिएशन, Infrared radiation and visible light, ठीक है। तो यूवी रेडिएशन जो है, अल्ट्रा वायलेट रेडिएशन जिसको हम बोलते हैं, इसका परसेंटेज होता है सिक्स पॉइंट समथिंग, जो ये पॉइंट में है ये वेरी करता है। और इंफ्रारेड रेडिएशन जो कि होता है fifty four point something and visible light होती है थर्टी नाइन परसेंट, ठीक है। तो जो यूवी रेडिएशन है बेसिकली क्या फंक्शन करती है, आप जब भी सनलाइट में जाते हो बहुत टाइम तक अगर आप, अगर आप सनलाइट में हो तो आपको फील हुआ होगा जो आपको है स्किन बर्न हो जाता है, ठीक है, सनबर्न जिसे बोलते हैं, स्किन जो है वो रेड हो जाती है। किस वजह से होता हुआ है, होता है यूवी रेडिएशन की वजह से। इंफ्रारेड रेडिएशन क्या कम करती है, आपको जो हीट फील होती है ना, आप जब धूप में खड़े रहते हो आपको जो हीट फील होती है वो होती है किसकी वजह से, इंफ्रारेड रेडिएशन की वजह से। विजिबल लाइट क्या करती है, आप जो चीज़ों को देख पा रहे हो, ऑब्जेक्ट आप देख पा रहे हो आसपास क्या हो रहा है, किस वजह से, विजिबल लाइट की वजह से। तो अब सवाल आता है कि इनमें से कौन सी रेडिएशन है जो कि रेडियो एक्टिव Pollution को कोज करती हैं, UV radiation and infrared radiation, ठीक है। एक्सरे जो होती है वो भी, और ये जो तीनों ही रेडिएशन है वो क्या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन होती है, ठीक है। जो एक्सरे होती है वो भी एक टाइप ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है, ठीक है। अब बात आती है आर्टिफिशियल। आर्टिफिशियल किस तरीके से जो है वो रेडियो एक्टिव Pollution हो रहा है, तो डायरेक्टली ये Pollution को कॉज नहीं करेगा, लेकिन इन केस यहाँ पे किसी भी तरीके कोई एक्सीडेंट हो जाए, इनके लाइक आपने नाम सुना होगा एटॉमिक एनर्जी प्लांट के बारे में, तो ये जो प्लांट है यहाँ पे अगर किसी भी तरीके का कोई एक्सीडेंट हो जाए या कोई भी रेडिएशन लीक हो जाए तो इसकी वजह से जो है वो रेडियो एक्टिव Pollution हो सकता है, ठीक है। अब बारी आती है कि किस तरीके से लिविंग ऑर्गेनिज्म को इफ़ेक्ट कर सकता है। सबसे पहले आता है कैंसरस अल्सरेशन। कैंसरस अल्सरेशन क्या होता है, तो स्किन है उस पर छोटे-छोटे अल्सर बन जाते हैं। ये जो अल्सर होते हैं ये पर्सन टू पर्सन वेरी करते हैं और ये डिपेंड भी करते हैं, ठीक है, अलग-अलग तरीके के हो सकते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि स्किन को ये इफ़ेक्ट करते हैं। दूसरा आता है tissue in the body is destroy. Tissue in the body destroy, ये इंटरनली भी इफेक्ट कर सकता है और एक्सटर्नली यानी जो स्किन है वो पूरी की पूरी डिस्ट्रॉय हो जाती है, डैमेज हो जाती है, ठीक है। बहुत बुरी तरीके से जो है स्किन डैमेज होता है अगर आप रेडिएशन के कांटेक्ट में आते हो तो बहुत लॉन्ग टाइम तक, ठीक है। थर्ड आता है जेनेटिक चेंजेस अकर। जहाँ भी ये जो रेडिएशन लीकेज होता है, बहुत टाइम पहले ऐसा हुआ भी, तो उसका जो रिजल्ट है आज तक हम देख सकते हैं, ठीक है। या ऑल्दो वो उस टाइम को, उस चीज़ को बहुत टाइम हो गया, लेकिन उसका जो इफ़ेक्ट है आज भी है। वो किस तरीके से, ऑल्दो जो लोग थे वहाँ पे उनकी डेथ हो गई, लेकिन जो एनिमल जो भी उसके कांटेक्ट में आए उनकी जो जनरेशन अब जो पैदा हो रही है वो भी इफ़ेक्टेड हो रही है।
किस तरीके से उसमें बहुत सारे फिजिकल डिफॉर्मेलिटीज़ उनमें हो रही हैं, उनके फीचर जो है वो अलग तरीके के हो रहे हैं, एज बिकॉज उनका जो जेनेटिक मटेरियल था डीएनए में चेंजेस आ गए, म्यूटेशन हो गया, ठीक है। तो वहाँ पे क्या हुआ, जेनेटिक चेंजेस अकर, जेनेटिक चेंजेस वहाँ पे आ गए, ठीक है। तो किस तरीके के चेंजेस वहाँ पे आए, जैसे कि उनका लाइफ स्पेन छोटा हो गया, बहुत जल्दी ही उनकी डेथ हो जा रही है, अलग अलग तरीके की बीमारियाँ उनमें हो रही हैं, फिजिकल डिफॉर्मिटीज़ यानी कि जो चीज़ जहाँ बननी थी वहाँ नहीं बन रही है, एक अलग ही तरीके का ऑर्गेनिज्म पैदा हो रहा है। तो इस तरीके की जो है जेनेटिक चेंजेस हुए और डिफॉर्मेलिटीज़ उनमें आज भी देखने को मिल रही हैं, ठीक है। और ये बहुत टाइम तक चलने वाला है। फोर्थ आता है विजन इज एडवर्सली अफेक्टेड। रेडिएशन की वजह से विजन भी इफेक्ट होता है, जैसे कि आपने कैटरेक्ट के बारे में सुना होगा जिसको मोतियाबिंद बोलते हैं, ठीक है, तो वो इसी का रिजल्ट होता है। फिफ्थ आता है इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम। तो जो इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम है ये बहुत ही एक तरीके से डीप हो जाता है टॉपिक अगर हम डिस्कस करें तो, ठीक है। तो इन्वायरमेंट को बहुत तरीके से इफेक्ट करता है और अगर इन्वायरमेंट इफेक्ट हो रहा है इट मीन्स लिविंग ऑर्गेनिज्म, भले वो प्लांट हो भले वो एनिमल हो, वो भी इफेक्ट होंगे। एज बिकॉज हम इन्वायरमेंट में रह रहे हैं, इन्वायरमेंट में अगर किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम है तो डेफिनेटली उसका डायरेक्टली इफेक्ट हमारी लाइफ पे भी पड़ेगा, ठीक है। मैनेजमेंट ऑफ इन्वायरमेंट पढ़ने से पहले एक बार हम बायोडाइवर्सिटी के बारे में पढ़ लेते हैं। बायोडाइवर्सिटी क्या है? आप जब बाहर जाते हो तो आपको अलग-अलग तरीके के एनिमल दिखते हैं, अलग-अलग तरीके के प्लांट दिखते हैं, तो वो क्या है? डाइवर्सिटी यानी विभिन्नता, ठीक है, variety of animal, variety of plants, वो क्या है? बायोडाइवर्सिटी। लेकिन जो भी पॉल्यूशन हमने डिस्कस किए हैं उनकी वजह से क्या होता है कि जो बायोडाइवर्सिटी है ये बहुत बुरी तरीके से इफेक्ट हो रही है। पॉल्यूशन जो है वो एक तरीके से इसका मेन रीज़न होता है ह्यूमन एक्टिविटी। हमारी एक्टिविटीज़ की वजह से ये जो है पॉल्यूशन सबसे ज़्यादा होता है। Human activity is the main reason for the pollution. तो आज के टाइम में क्या हो रहा है, पॉल्यूशन डायरेक्टली जो है बायोडाइवर्सिटी को इफेक्ट कर रहा है, ठीक है। बायोडाइवर्सिटी मीन्स प्लांट और एनिमल दोनों को इफेक्ट करेगा ये, यानी कि इनकी जो स्पीसीज है वो खतरे में है। तो हम किस तरीके से उनको बचा सकते हैं? पहला पॉइंट है protecting the rare species of organism. जो भी रेयर स्पीसीज बची हैं ऑर्गेनिज्म की, अब ज़रूरत है कि उनको बचाया जाए। अगर वो भी ख़त्म हो गई तो पूरी स्पीसीज ही ख़त्म हो जाएंगी, ठीक है। <coughs> Sorry, establishing of national park, national park को स्टेब्लिश करने की ज़रूरत है, ज़्यादा से ज़्यादा नेशनल पार्क होंगे। एज बिकॉज वहाँ पे क्या है कि जो भी एंडेंजर्ड स्पीसीज है, जो भी ऐसे स्पीसीज जो कि बहुत कम जिसके ऑर्गेनिज्म बचे हुए हैं, ज़रूरत है कि उनको अब अच्छे तरीके से प्रोटेक्ट किया जाए, ठीक है, ताकि वो जो स्पीसीज है वो कंटिन्यू कर पाए।
नेक्स्ट पॉइंट आता है project for conservation of special species. ठीक है, जो भी स्पेशल स्पीसीज है उनको कंजर्व करने की ज़रूरत है, ऐसे प्रोजेक्ट बनाने चाहिए। Observing the rules, although rules हैं, ठीक है, गवर्नमेंट ने रूल्स बना रखे हैं, लेकिन उनको फॉलो अप नहीं किया जा रहा। अगर उनको फॉलो अप किया जाए तो ये जो सिचुएशन होती है, क्रिटिकल सिचुएशन जो आती है, यानी कि जो प्लांट और एनिमल की स्पीसीज जो खतरे में आ जाती हैं, ये सिचुएशन आएगी ही नहीं। ठीक है, तो जो रूल्स हैं उनको फॉलो अप नहीं किया जा रहा है। जैसे कि इलीगल तरीके से शिकार किया जाता है जंगलों में, ठीक है, उस पर ऑल्दो एक्शन लिया जाता है, लेकिन वो एक जस्ट फॉर्मेलिटी के लिए ही होता है, उसको इतना ज़्यादा सीरियसली नहीं लिया जाता। ये हम सब जानते हैं कि रूल्स को ज़्यादातर लोग फॉलो ही नहीं करते हैं और इतना ज़्यादा इनको सीरियसली लेते भी नहीं हैं। तो इसी की वजह से ये रिज़ल्ट हमारे सामने आते हैं कि बहुत सारे स्पीसीज जो है ख़तरे में है और कुछ तो ख़त्म भी हो चुकी हैं। ये हमारी एक्टिविटी का ही रिज़ल्ट है। तो जो बायोडाइवर्सिटी है ये इफ़ेक्ट हो रही है because of pollution. Pollution क्यों हुआ है? हमारी एक्टिविटी की वजह से। तो हम ये बोल सकते हैं कि ह्यूमन एक्टिविटी से, एक्टिविटी की वजह से क्या हो रहा है, जितनी भी प्रॉब्लम हमने पढ़ी है, हमने जो पोल्यूशन को डिस्कस किया, ग्रीन हाउस इफेक्ट हमने डिस्कस किया, ठीक है, ग्लोबल वार्मिंग जो हो रही है, ठीक है, ये सब क्यों हो रहा है? हमारी एक्टिविटी की वजह से। अब बात करते हैं मैनेजमेंट ऑफ इन्वायरमेंट। ये जो टॉपिक है आप एट्थ में भी पढ़े होंगे, टेंथ में भी पढ़े होंगे, ठीक है, तो ये बहुत छोटी क्लास से शुरू हो जाती है, लेकिन फिर भी आप देख रहे हो कि अभी भी आपके सिलेबस में इंक्लूड है। ऐसा कुछ कंसेप्ट बेस्ड टॉपिक नहीं है कि आपको कंसेप्ट क्लियर करने की ज़रूरत है, थ्योरेटिकल टॉपिक है, लेकिन फिर भी बार बार रिपीट होता है। इसके पीछे रीज़न ये नहीं है कि आपके सिलेबस में इसको इंक्लूड करना है, बल्कि रीज़न ये है कि आप इस चीज़ को समझो, इस पर थोड़ा सा सोचें, ठीक है, इसीलिए बार बार जो है हमें पढ़ाया जाता है। हमने बहुत बार अवेयरनेस की बात की है कि लोगों को या तो पता ही नहीं है कि किस तरीके से पोल्यूशन होता है, और होता है तो अगर उन्हें पता है तो सोल्यूशन नहीं पता है उनका, ठीक है, और कुछ को पता है लेकिन फिर भी उस पर वो एक्शन नहीं लेते हैं, उसको लाइफ में इम्प्लीमेंट नहीं करते हैं, ठीक है। तो इसी चीज इसी वजह से जो है इन चीज़ों को बार बार रिपीट किया जाता है, ठीक है। आप अगर जागरूक हैं तो आसपास भी लोगों को आप जागरूक कर सकते हो, अगर आपको चीज़ें पता है कि किस तरीके से चीज़ें इफ़ेक्ट कर रही है हमारी लाइफ को और क्या इसका सॉल्यूशन है, हम किस तरीके से इसमें अपना सहयोग दे सकते हैं। इसीलिए ये चीज़ें बार बार रिपीट की जाती हैं, ठीक है। मैनेजमेंट ऑफ इन्वायरमेंट की अगर हम बात करें तो इन्वायरमेंटल पॉलिसीज़ जो भी हैं उनको फॉलो अप करने की ज़रूरत है। स्ट्रक्चर रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड रिसोर्सेज, हमें पता है कि जो रिसोर्सेज हैं इन्वायरमेंट के अंदर वो बहुत ही लिमिटेड है। हम जो यूज करते हैं कोल, पेट्रोल, नेचुरल गैसेस, हमें पता है कि लिमिटेड है, ठीक है। आने वाली जनरेशन के लिए शायद ये ना भी बचें और इनको बनने में बहुत टाइम भी लगता है।
ठीक है। तो हम जो यूज़ करते हैं इन रिसोर्सेज का, हम समझदारी से यूज़ नहीं कर रहे हैं। जहाँ यूज़ नहीं करना चाहिए हम वहाँ भी कर रहे हैं, जहाँ यूज़ करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है वहाँ भी हम अच्छे से नहीं कर रहे। तो कहने का मतलब है हम रिस्पॉन्सिबल नहीं हैं, हम अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को नहीं समझ रहे हैं, उसी की वजह से सारी की सारी प्रॉब्लम्स हैं। जो पोल्यूशन हमने डिस्कस किए हैं, ग्लोबल वार्मिंग हो, ग्रीन हाउस इफेक्ट हो, या बायोडाइवर्सिटी की अगर बात करें, ये भी खतरे में है, एनिमल्स खतरे में है, प्लांट खतरे में है। किसकी वजह से? हमारी एक्टिविटीज़ की वजह से, जो चीज़ें हम जो डेली करते हैं, ठीक है, इसकी वजह से। तो ज़रूरत है कि हम अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझें और जो रिसोर्स हैं उनको बहुत ही समझदारी से उनका इस्तेमाल करें। थर्ड पॉइंट आता है ट्रेनिंग एंड अवेयरनेस, जिसको हम बहुत बार पढ़ चुके हैं, बहुत बार रिपीट किया हुआ है कि अवेयरनेस लोगों में होनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब इस चीज़ को समझना ज़रूरी है कि जो पोल्यूशन है क्यों होता है, क्या-क्या उसके रीज़न है, और अगर आपको ये पता है क्यों होते हैं तो उसका सोल्यूशन हम अपने लेवल पे क्या कर सकते हैं। इंडस्ट्री के बारे में हमने पढ़ा था कि जो इंडस्ट्रीज़ होती हैं बहुत बड़े पैमाने पे पोल्यूशन को कोज करती हैं, लेकिन वो एक बड़ा मुद्दा हो जाता है। ऑल्दो हम चाहें तो उसके अगेंस्ट भी एक्शन ले सकते हैं, ठीक है, उसके आवा-, उसके खिलाफ भी हम आवाज़ उठा सकते हैं ताकि वो भी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझे, उस पर भी एक्शन ले, ठीक है, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को वो समझे। लेकिन पर्सनल लेवल पे जो हम जो वेस्ट पैदा करते हैं, हमारे घरों से जो वेस्ट निकलता है, ठीक है, और अपने लेवल पे जो हम रिसोर्सेज को यूज़ करते हैं, किस तरीके से हम उसका इस्तेमाल कर रहे हैं, हमारे घरों से जो कचरा पैदा होता है हम उसका सेपरेशन कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, उसको अच्छी तरीके से हम अलग-अलग करके डिकम्पोज कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, या हम इधर-उधर फेंक दे रहे हैं, ठीक है, हम आ, उसको किस तरीके से अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, ये चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। अगर बड़े लेवल पे हम इसको नहीं चेंज कर सकते, छोटे लेवल से शुरू कर सकते हैं, अपने लेवल पे शुरू कर सकते हैं। इसीलिए अवेयरनेस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपको पता है तो ज़रूरी है कि आप अपने आसपास जो भी लोग हैं उनको थोड़ा सा अवेयर करें इस बारे में कि अगर हम अपने, जैसे मान लीजिए आप किसी भी गांव से बिलोंग करते हैं, वहाँ पे अगर आ, खेती होती है तो वहाँ पे उनको ऑर्गेनिक मैन्योर के बारे में समझाइए कि जो खाद हम जो घरों में बनाते हैं, घरों से जो बन सकती है, ठीक है, उस मैन्योर का इस्तेमाल करें जिससे पोल्यूशन कम होगा, पोल्यूशन ना के बराबर होगा। और जो भी पेस्टिसाइड आप इस्तेमाल करते हो, केमिकल फर्टिलाइजर जो होते हैं, उनकी वजह से जो फर्टिलिटी तो ख़राब हो, कम होती है सॉइल की, दूसरा वो बहुत सारे पोल्यूशन को कोज कर, करने का रिस्पॉन्सिबल होती है। water Pollution उससे कोज होता है, soil Pollution उसकी वजह से कोज होता है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको पता है, पर ज़रूरी है जो अवेयरनेस आपके पास में है, जो नॉलेज आपके पास में है, आप उसे अपने तक लिमिटेड ना रखें, लोगों को भी उसके बारे में बताएं ताकि लोग उस पर थोड़ा उसको भी अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करें, उसको भी, उस पर भी काम करें।
फोर्थ पॉइंट आता है प्लांटेशन। सबसे इम्पोर्टेंट होता है प्लांटेशन। आपके आसपास जितना आप प्लांट लगा सकते हो उतना लगाने की कोशिश कीजिए। अगर आप बहुत ही ऐसी जगह रहते हो जहाँ पे जगह बहुत कम है तो कोशिश कीजिए कि ऐसे प्लांट यानी कि जो आप पॉट में लगा सकते हो जो कि ऑक्सीजन बहुत ज़्यादा देते हो, सकुलेंट प्लांट हो जो कि ज़्यादा उनको केयर करने की ज़रूरत भी ना हो और ज़्यादा ऑक्सीजन जो रिलीज़ करते हो, जैसे कि स्नेक प्लांट आप इस्तेमाल कर सकते हो, तो जो इन्वायरमेंट के लिए बहुत अच्छे होते हैं, ठीक है। तो उसका जो बेनिफिट है डायरेक्टली किसको हो रहा है, आपको हो रहा है, क्योंकि आप उसके आसपास रह रहे हो। तो आप जो कर रहे हो ये समझ के आप ना करें कि आप इन्वायरमेंट को कुछ दे रहे हो। आप इन्वायरमेंट को हम शायद इतना दे भी ना पाए क्योंकि हम जब से पैदा हुए हैं तब से कंज्यूम ही कर रहे हैं चीज़ों को इन्वायरमेंट से। बस हम अगर इन्वायरमेंट का ख्याल रखेंगे, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझेंगे, तो इन्वायरमेंट से पहले ये होगा कि हमारे लिए वो बेनिफिशियल होगा, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं जिसे हमें ध्यान रखने की ज़रूरत है। हमने बहुत बार इन सब चीज़ों के बारे में पढ़ा है, हर बार आपने ये चीज़ें पढ़ी हैं, स्कूल लेवल से आप ये चीज़ें पढ़ते आ रहे हो, ठीक है। शायद आगे भी आप पढ़ोगे, लेकिन आ, ये इसीलिए रिपीट होती हैं चीज़ें ताकि आप इस पर थोड़ा सोचो और इसको अपनी लाइफ में इम्प्लीमेंट करो। अपने लेवल पे जो आप कोशिश कर सकते हो एनवायरनमेंट के लिए कुछ बेटर करने की, तो आप वो करिए, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching this video. I'll see you in the next one.